हेलो हाय नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Magnet Brains पे। मेरा नाम आशीष कपलेश और शुरू करने जा रहे हैं एक नया चैप्टर आज, जिसका नाम है fluid mechanics. बेसिकली यहाँ पे हम फ्लूइड्स के बारे में समझेंगे कि फ्लूइड्स क्या हैं, उनके इसमें फोर्स कैसे लगाया जा सकता है, प्रेशर कैसे लगाया जा सकता है, उनकी कुछ प्रॉपर्टीज होती है उनके बारे में समझेंगे, क्या क्या इनकी प्रॉपर्टीज होती है, देखेंगे सारी बातें, कौन कौन से प्रिंसिपल्स यहाँ पे काम करते हैं, सबके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। वैसे देखो हमारा मेन मकसद जो है वो hc verma के क्वेश्चंस करना है, लेकिन मैं उससे पहले आपको एक बार इसका quick revision जरूर बताऊंगा, जिससे कि आपको ये आइडिया रहे कि भाई इस चैप्टर में होने क्या वाला है। ठीक है, तो चलिए भाई शुरू करते हैं हमारी आज की कहानी विद द quick revision. और सबसे पहली चीज जो मैं हमेशा से तुमसे उम्मीद करता हूं वो पेन और पेपर होने चाहिए तुम्हारे पास। भाई फॉर्मूला लिस्ट बना लेना, पहले ही बोल रहा हूं, अगर पहले से तुम लोग नहीं जाग रहे थे, सो रहे थे, तो अभी जाग जाओ और मेक श्योर कि quick revision से आपको अपने शॉर्ट नोट्स जरूर बनाने जो आपके क्वेश्चन सॉल्विंग के टाइम काम आए। ठीक है, फॉर्मूला लिस्ट यानी कि इसमें सारे फॉर्मूलाज मेंशन होने चाहिए, कौन कौन से फॉर्मूलाज आप फ्लूइड में लगा सकते हो। ठीक है, तो चलिए भाई शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल जो हमसे बोलता है कि फ्लूइड क्या है, तो एक बड़ी सिंपल सी, एक मामूली सी, तुच्छ सी परिभाषा जो मैं इसके लिए डिफाइन करता हूं, एनीथिंग विच कैन फ्लो। भाई जो बह सके उसको क्या कहते हैं? फ्लूइड कहते हैं ना। जो कि बह सके या फ्लो कर सके उसको हम क्या कहते हैं? फ्लूइड कहते हैं। कोई सॉलिड जो है वो फ्लो नहीं कर सकता है ना। किसी डब्बे को तुमने नहीं देखा होगा फ्लो करते हुए, देखा है किसी बॉक्स को फ्लो करते हुए? नहीं, बॉक्स सॉलिड है, सॉलिड फ्लो नहीं करते, मूव करते हुए एक जगह से दूसरी जगह पे। वो सर मूव होते हैं, यहां से वहां शिफ्ट किए जाते हैं, बट फ्लो नहीं होते। फ्लो कौन होता है? फ्लूइड्स होते हैं। अब सर फ्लो तो गैसेस भी होती है, तो क्या गैसेस भी फ्लूइड है? बेशक सही बोले, फ्लूइड्स के अंदर बेटा लिक्विड्स भी आती हैं और गैसेस भी आती है। फ्लूइड मतलब जो बह सके, अब बहने वाले लिक्विड भी होते हैं और गैसेस भी होती है, तो क्या दोनों ही फ्लूइड होते हैं? बिल्कुल सही बात है, लिक्विड्स भी फ्लूइड होते हैं, गैसेस भी फ्लूइड होते हैं, लेकिन इस चैप्टर में हमारा जो मेन डिस्कशन का जो पॉइंट है वो लिक्विड्स का है। गैसेस को हम यहां पे डिस्कशन नहीं करते, हम इसका डिस्कशन करते हैं थर्मल में। आपने सुना होगा KTG, kinetic theory of gases, thermodynamics, हाँ वहां पे जाके इनके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो इस चैप्टर में हम बेसिकली लिक्विड्स पे फोकस करने वाले हैं। देख लिया तुमने, हर जगह पानी पानी नजर आ रहा है तुम लोगों को, तो भावनाएं समझ गए होंगे कि लिक्विड्स की चर्चा होगी, गैसेस के हम यहां पे डिस्कशन <coughs> अभी नहीं करेंगे। गैसेस का डिस्कशन आगे चल के अपकमिंग चैप्टर्स में होगा, जैसे कि आप काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस पढ़ते हो या पूरे थर्मल फिजिक्स की मैं डिफाइन कर देता हूं, वहीं पे हम इस पर डिस्कशन करेंगे। ठीक है, <coughs> Sorry, anything which can flow is a fluid. Fluid में लिक्विड्स भी आती है, गैसेस भी आती है। हम चर्चा करेंगे लिक्विड्स के बारे में, पानी के बारे में डिस्कशन होगी, और भी प्रकार के जो फ्लूइड्स होंगे उनके बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है। क्लियर है ये बात है बेटा? चलो, अब फ्लूइड्स में जब हम पढ़ते हैं तो दो टाइप के फ्लूइड्स के बारे में पढ़ेंगे, है ना। पहला केस आता है इसमें जिसमें फ्लूइड्स जो होते हैं वो रेस्ट पे होते हैं, ठीक है। पहला केस आता है जिसमें फ्लूइड्स जो हैं वो रेस्ट पे होते हैं। तो जो फ्लूइड रेस्ट पे है उनके बारे में डिस्कशन किया जाता है हाइड्रोस्टैटिक्स में। तो हाइड्रो मतलब related to the liquid water, static मतलब रेस्ट पे जो है। तो सबसे पहला पार्ट जो हमारे पास आता है वो होता है बेटा हाइड्रोस्टैटिक्स का, जिसमें कि हम उन फ्लूइड्स के बारे में चर्चा करते हैं जो कि रेस्ट पे है, और उन फ्लूइड्स के बारे में डिस्कशन करना है जो कि फ्लो कर रहे हैं, है ना। फ्लोइंग फ्लूइड्स के बारे में अगर आपको डिस्कशन करना है तो आपको जाना पड़ेगा किसमें बेटा, हाइड्रोडायनेमिक्स में। हाइड्रोडायनेमिक्स, डायनामिक मतलब मूविंग है ना, डायनामिक मतलब मूविंग, स्टैटिक मतलब रेस्ट पे। तो हम जब फ्लूइड पढ़ते हैं तो बेसिकली फ्लूइड को हमने दो पार्ट्स में डिवाइड कर लिया। सबसे पहला होता है बेटा हाइड्रोस्टैटिक, जहां पे उन फ्लूइड्स के बारे में डिस्कशन करते हैं जो कि बेसिकली रेस्ट पे है, ठीक है। सेकंड केस आता है उन फ्लूइड्स के बारे में डिस्कशन करना है जो कि फ्लो कर रहे हैं, जैसे नदी बह रही है तो बहती हुई नदी है, उसके बारे में स्टडी करना है तो हाइड्रोडायनेमिक्स में जाना पड़ेगा। वहां पे अलग कॉन्सेप्ट्स लगते हैं, वहां पे अलग उनके प्रिंसिपल्स हैं, सब कुछ अलग अलग है, ठीक है। तो सबसे पहले कहानी जो हमारी शुरू की जाएगी it is from the hydrostatics. और हाइड्रोस्टैटिक में जो सबसे बेसिक सी बात आपको समझनी होती है वो होता है कि भाई सबसे पहले तो ये समझे कि डेंसिटी वाली टर्म्स यहाँ पे बहुत यूज में आती है। तो डेंसिटीज होती क्या है बेसिकली, है ना, डेंसिटी क्या है, प्रेशर क्या है, ये सारी चीजें समझ लेते हैं क्योंकि इनका बहुत यूज आएगा अभी यहाँ पे। यहां तक तो कोई समस्या नहीं ना भाई, बड़ा सिंपल सी बात है, मैं तुम्हें बता रहा हूं। फ्लूइड वो होते हैं जो फ्लो कर सकते हैं, लिक्विड्स और गैसेस दोनों फ्लो कर सकते हैं, दोनों फ्लूइड होते हैं। लेकिन हमारी चर्चा जो होगी वो लिक्विड्स के साथ होगी। लिक्विड्स के बाद जब, जब हम इसका डिस्कशन करते हैं तो बेसिकली हम ये चीज देखते हैं कि लिक्विड रेस्ट पे है या फिर फ्लो कर रहा है। अगर लिक्विड रेस्ट पे होता है तो हम बात करेंगे हाइड्रोस्टैटिक्स की, क्योंकि यहां पे उन सारे फ्लूइड्स के बारे में डिस्कशन किया जा सकता है जो कि रेस्ट पे होते हैं। सेकंड केस में अगर हम बोलते हैं कि भाई अगर लिक्विड फ्लो कर रहा है तो उसकी जो डिस्कशन होगी वो होगी हाइड्रोडायनेमिक्स में, क्योंकि हाइड्रोडायनेमिक्स में उन सारे फ्लूइड्स के बारे में डिस्कशन किया जाता है जो कि फ्लो कर रहे होते हैं या फिर मूव कर रहे होते हैं, है ना। मूव इसलिए नहीं बोलता हूं क्योंकि खुद से नहीं चल सकता है ना, चल के थोड़ी जाएगा लिक्विड, फ्लो करता हुआ जाएगा, इसलिए मैं फ्लो फ्लो बोलता हूं, मूव इसलिए नहीं बोलता हूं, ठीक है। क्लियर है ये बात है? चलिए भाई अब मैं इसको मिटा देता हूं और आगे बढ़ते हैं हम लोग।
और <clears throat> आगे जब हम बढ़ेंगे तो डेंसिटी के बारे में चर्चा करेंगे। तो बेटा जी डेंसिटी के बारे में पूछते हैं हम लोगों से कि डेंसिटी क्या होती है। सो, डेंसिटी तुम भी जानते हो, जैसे तुमने रिलेशन पढ़ा है density equals to mass upon volume वाला है ना, पढ़ा हुआ है ना। हाँ, तो डेंसिटी क्या है बेटा? Density of a liquid और any substance is defined as the mass per unit volume. बेटा मास पर यूनिट वॉल्यूम होता है, तुम्हें भी पता है, हमें भी पता है, ठीक है, कोई शक वाली बात नहीं है। अगर हम बात करें यहाँ पे तो डेंसिटी को डिनोट करते हैं रो से। This can be further written as limit of delta M by delta V, यानी कि डीएम बाय डीवी इसको लिखा जा सकता है। यूनिट्स की बात करें और डायमेंशंस की बात करें तो ऐसे चौंकने वाली बात नहीं है, तुम बहुत अच्छे से जानते हो, ऐसा नहीं कि तुम लोग नहीं जानते उसके। केजी मीटर, केजी पर मीटर क्यूब या फिर ग्राम पर centimetre cube, that depends on कि आप कौन से सिस्टम की बात करो। डायमेंशंस की बात करें एम बाय एल क्यूब यानी एम एल माइनस थ्री, कुछ भी नहीं है, ठीक है। बेसिक बेसिक सी बातें हैं, जल्दी जल्दी से खटाखट करके खत्म करेंगे इन सब चीजों को, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे इन चीजों पे। इसके बाद डेंसिटी पढ़ने के बाद हम आगे बढ़ते हैं and will talk about the relative density. ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस पे सवाल देता है वो, ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करेगा। तो सबसे पहले क्या होता है ना कि जब भी हम कोई चैप्टर पढ़ते हैं, किसी के बारे में समझते हैं, तो पहले उसका नाम जानते हैं ना कि हाँ भाई ये है, हाँ ठीक है, इसका नाम है गोलू, मैं जान गया इसको, अब इसके बारे में और समझेंगे। तो सबसे पहले हम उनके नाम के बारे में समझ लेते हैं क्योंकि ऐसे टर्म्स आपसे सवालों में पूछे जा सकते हैं। बोल देगा the relative density of the fluid is, तो भाई रिलेटिव डेंसिटी पता नहीं है हमें, तो फिर क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे? तो रिलेटिव डेंसिटी क्या होता है बेटा? It is defined as the ratio of the density of the given fluid to the density of the pure water at the 4 degree Celsius. बेटा प्योर वाटर को 4 डिग्री सेल्सियस पे लेते हैं क्योंकि उसके बाद वो अपने एनोमलस बिहेवियर को शो करता है, यानी कि अनयूजुअल बिहेवियर को शो करता है बेसिकली, ठीक है। तो कोई भी वाटर, वाटर की अगर हम बात करें तो वाटर का जो बिहेवियर होता है 4 डिग्री तक तो बिल्कुल साधारण लोगों की तरह बिहेव करता है, जैसे दूसरे लोग बिहेव करते हैं वैसे वाटर भी बिहेव करता है। लेकिन जैसे 4 डिग्री से 0 डिग्री की तरफ आप जाते हो, पानी अपने नेचर को बदल देता है भाई, बिल्कुल अलग बिहेवियर शो करता है उस टाइम पे, है ना। तो वहां पे 4 डिग्री से 0 डिग्री की ओर जाते हो, यानी कि 4 डिग्री से कम पे हमारे पास वाटर बहुत अजीबो गरीब सा बिहेवियर शो करता है। इसलिए अक्सर आप देखना तो यहां पे मैं प्योर वाटर 4 डिग्री वाला शब्द का इस्तेमाल करूंगा और ये एनोमलस बिहेवियर मैं आपको पढ़ाऊंगा, ऐसा नहीं कि नहीं पढ़ाऊंगा, लेकिन अपकमिंग चैप्टर्स में आएगा ये वाली बात, ठीक है। तो it is defined as the ratio of the density of the given fluid. अब पता है क्या होगा, आपसे वो बोल देगा कि भाई the relative density of any substance is let's say x, ठीक है, the relative density of any substance is let's be x. तो भैया इससे क्या आप उस फ्लूइड के डेंसिटी निकाल सकते हो? बिल्कुल निकाल सकते हैं। Relative density into density of water by density of water. अनजान नहीं हो तुम लोग, समझदार हो, फिर भी कोई अनजान है तो आज के बाद ज्ञान होना चाहिए। Density of water 1000 KG per metre cube या फिर 1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। दैट डिपेंड्स ऑन कि आप कौन सा सिस्टम में काम कर रहे हो। नहीं पता लिख लेना, नोट कर लेना, लेकिन आज के बाद इसको अगर क्वेश्चन में नहीं दिया तो ऐसा हाथ खड़े मत कर देना, ये मत बोलना कि साहब हमें तो पता ही नहीं है डेंसिटी ऑफ वाटर कितनी होती है, याद कर लो, ठीक है। तो बेटा जी अगर आपको रिलेटिव डेंसिटी दे दी जाए तो आप उस पर्टिकुलर फ्लूइड या फिर सब्सटेंस की डेंसिटी को फाइंड आउट किया जा सकता है। So relative density is density of the given fluid upon density of the pure water at the 4 degree Celsius. बेटा ऊपर भी डेंसिटी नीचे भी डेंसिटी, क्या ये रेशियो हो गया? हाँ सर, ऊपर भी डेंसिटी नीचे भी डेंसिटी, रेशियो हो गया। कैसा? यूनिटलेस। ऊपर भी केजी पर मीटर क्यूब, नीचे भी केजी पर मीटर क्यूब, सब खत्म, यूनिटलेस। ऊपर भी एम एल माइनस थ्री, नीचे भी एम एल माइनस थ्री, फिर से खत्म। तो साहब यूनिटलेस है, डायमेंशनलेस है। पानी की डेंसिटी 4 डिग्री पे 1000 केजी पर मीटर क्यूब या फिर 1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब होती है, ठीक है। रिलेटिव डेंसिटी याद रहेगी बातें, क्या होता है? It is the ratio of the density of the given fluid to the density of the water at 4 degree Celsius. हाँ, तो 4 डिग्री के अलावा देखो 5 डिग्री पे, 6 डिग्री पे, 7 डिग्री पे और इसके आगे कहीं पे भी चल जाओ, वाटर उसी टाइप से बिहेव करता है जैसे दूसरे लोग करते हैं, ठीक है। हीट करने पे एक्सपेंड होगा, कोल्ड करने पे कंप्रेशन होगा, वो अपने नॉर्मल बिहेवियर्स को शो करता है। लेकिन 4 डिग्री से इधर की तरफ आओ, 3 डिग्री, 2 डिग्री, 1 डिग्री, यहां पे वाटर बहुत ही अजीबोगरीब बिहेव करता है, ठीक है। इसको कहते हैं anomalous behaviour of the water. कहते हैं भाई ठंडा होने पे इसको कंप्रेस होना चाहिए, बट ये एक्सपैंड होता है फिर से। ठंडा होने पे इसको कंप्रेस होना चाहिए, लेकिन ये वाटर एक्सपैंड हो जाता है। आइस जब बनती है तो वहां पे तुम पढ़ोगे formation of the ice, thickness उसकी इंक्रीज होती जाती है, है ना। फिर वो सारी बातें पता चलती है कि क्यों अंडर वाटर जो लाइफ होती है, एक्वा लाइफ जो होती है वो सेफ होती है सर्दियों में भी, है ना। तुमने देखा होगा भाई तालाब वगैरह जम जाते हैं, जहां पे बर्फ वगैरह गिरती है वहां पे तालाब जम जाते हैं, पर फिर भी जो मछली होती है वो सेफ होती है, वो जिंदा होती है। ऐसा नहीं कि मर जाती है मछलियां, वो जिंदा होती है। क्यों? Because of this anomalous behaviour of the water. 4 degree से कम पे हमें लगा कि पानी पूरा जम जाना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता, सिर्फ ऊपर की लेयर जमती है, नीचे पूरा पानी सेफ होता है। नीचे अब तुम खुद ही सोचो ना, अगर पूरे तालाब का पानी, पूरे तालाब का पानी अगर 1 डिग्री पे आ जाएगा तो, तो जम जाएगा, बेचारी मछलियां मर जाएगी, पर ऐसा नहीं होता है। तालाब में सिर्फ ऊपर ऊपर बर्फ जमती है, नीचे जाओगे ना तो पानी आपको 4 डिग्री पे ही मिलेगा वहां पे। हाँ, this is the anomalous behaviour. तो यार आज पढ़ेंगे, पढ़ेंगे इसके बारे में, अभी इतना नहीं जाएंगे इसमें, पढ़ेंगे इसके बारे में। तुमने पढ़ा तो होगा इसी, ऐसा तो है नहीं कि तुमने नहीं पढ़ा होगा, ठीक है। तो मैं ऐसी उम्मीद लेके आता हूं हमेशा यहाँ पे कि तुमने ये सारी चीजें पढ़ी हुई है, क्योंकि <clears throat> प्रिपरेशन तुम लोग कर रहे हो jee की, तो तुमने ये सारी चीजें देखी होगी। बट मेरा काम जो hc verma का है, तो उसके हिसाब से मैं तुम्हें इसका एक quick revision देता हूं, ये सोचते हुए कि आपने ये चीज पढ़ी हुई होगी। नहीं पढ़ी कोई बात नहीं, मैं कोशिश करूंगा कि यहाँ पे सारी चीजें कंप्लीट करा दूं ताकि आपको फिर आगे समस्या ना आए, ठीक है।
अभी रिलेटिव डेंसिटी का फॉर्मूला आप लोग लिख लेंगे, density of the water at 4 degree Celsius आप लोग लिख लेंगे। ये सारी बातें हो चुकी हो तो हम अगली स्लाइड पे बढ़ते हैं, फिर हम चर्चा करेंगे स्पेसिफिक ग्रेविटी की। हाँ, स्पेसिफिक ग्रेविटी क्या होता है बेटा? It is defined as the ratio of the specific weight of the given fluid to the specific weight of the pure water at 4 degree Celsius. बेटा जी अगर वो स्पेसिफिक वेट की बात कर रहे हैं तो स्पेसिफिक वेट होता क्या है सर? बड़े आसानी से उन्होंने बोल दिया कि specific gravity is the specific weight of the fluid, है ना, of the fluid upon specific weight of the water. बड़े आसान से बोल दिया, बट ये स्पेसिफिक वेट है क्या? तो sir basically this is nothing but the weight per unit volume. जो भी आपका वेट है उसको वॉल्यूम से डिवाइड कर दीजिए तो आपको क्या मिल जाएगा बेटा? स्पेसिफिक वेट मिल जाएगा। ठीक है, तो स्पेसिफिक वेट क्या होता है बेटा? It is weight per unit volume. तो अगर मैं फ्लूइड की बात करूं तो फ्लूइड का स्पेसिफिक वेट हो जाएगा, मैं हाईलाइट कर देता हूं उसको, weight upon volume, rho g. Weight होता है बेटा mg, वॉल्यूम होता है v, मास को लिखते हैं density into volume into R upon V, volume से वॉल्यूम खत्म, रो जी, रो बोले तो डेंसिटी, जी बोले तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। ये स्पेसिफिक वेट हो गया बेटा। और स्पेसिफिक ग्रेविटी क्या थी? Specific gravity is the ratio of the specific weight of the fluid divided by specific weight of the water at 4 degree Celsius. ठीक है, तो भाई ऊपर क्या करेंगे सर? ऊपर करेंगे density of the water into g divide, oh sorry, density of the fluid into g divided by density of the water into g. दोनों खत्म हो जाएंगे, मिलेगा density of the fluid upon density of water. ओहो, ये तो अभी पढ़ा था हम लोगों ने। तो क्या sir specific weight, sorry specific gravity हमें जो मिला है वो है density of the fluid upon density of the water. और सर यही हमारा रिलेटिव डेंसिटी भी होता था। तो क्या सर एक ही बात है क्या स्पेसिफिक ग्रेविटी और रिलेटिव डेंसिटी? नहीं, दोनों अलग अलग है बेटा। स्पेसिफिक ग्रेविटी अलग चीज है, रिलेटिव डेंसिटी अलग चीज है, वो आप इनके डेफिनेशन से समझ सकते हैं बेटा। इनके डेफिनेशन से समझिए कि specific weight is the different thing and the relative density is the different thing. लेकिन सर इनके फॉर्मूले तो सेम आ रहे हैं। अरे बाय चांस फॉर्मूला सेम हो गया भाई। हाँ, ये कह सकते हो that they are numerically equal, ऐसा बोल दो that they are numerically equal, but ऐसा कहना बहुत गलत बात होगा कि वो दोनों एक ही है। ना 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 ना, बिल्कुल गलत बात, अलग अलग है दोनों चीजें। स्पेसिफिक ग्रेविटी अलग चीज है, रिलेटिव डेंसिटी अलग चीज है। न्यूमेरिकली दोनों की वैल्यू सेम आ जाती है, वो अलग बात है, समझो। तो यहां पे जो चीज लिखी हुई है वो सिर्फ न्यूमेरिकली एग्जिस्टेंस में है बेटा, ठीक है, न्यूमेरिकली दे आर इक्वल।
They are equal. बाकी डेफिनेशन पढ़ी है, इतने समझदार तुम लोग भी हो, समझते हो कि इसकी परिभाषा कुछ और कह रही है, उसकी परिभाषा कुछ और कह रही है, तो ये एक कैसे हो सकते हैं, है ना, ये एक कैसे हो सकते हैं। चलिए भाई, तो इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, है ना। अरे ये वो वाली बात है, एक आदमी है 50 किलो का, दूसरा आदमी भी 50 किलो का, इसकी हाइट है 5 सेंटीमीटर, दूसरे की भी, अच्छा आदमी की हाइट 5 सेंटीमीटर नहीं होती, कोई बात नहीं, मान लो छोटे छोटे वाले आदमी, लिलीपुट वाले, ठीक है। हाँ जी बेटा, एक आदमी, इसकी हाइट भी 5 सेंटीमीटर, इसकी भी 5 सेंटीमीटर, ये भी 5 केजी का, ये भी 5 केजी का, तो क्या ये दोनों एक ही है? हैं? क्या ये दोनों एक ही है? नहीं सर, इनके डायमेंशन सेम है, इनकी हाइट और ये जो वेट है ये सेम है, बट ये एक जैसे थोड़ी है। हाँ, यही बात मैं कहना चाहता हूं, they are numerically equal, they are not same, ठीक है। चलो, तो ये स्पेसिफिक ग्रेविटी की बातें समझते हो तुम लोग। ये क्यों बता रहा हूं मैं, क्योंकि ये टर्म्स पूछते हैं बेटा, इन टर्म्स का इस्तेमाल किया जाता है, डायरेक्टली नहीं पूछेगा, ये नहीं बोलेगा कोई भी कि भाई स्पेसिफिक ग्रेविटी क्या होती है बता दो, <laughs> कोई ये नहीं बोलेगा कि व्हाट इज स्पेसिफिक ग्रेविटी, लेकिन हाँ ये जरूर पूछ लेंगे, ए, सवाल में ऐसी बातें बोल देंगे, the specific gravity of the fluid is given as, फिर वो स्पेसिफिक ग्रेविटी देगा। उससे आप लोग क्या करेंगे, स्पेसिफिक ग्रेविटी से आप उसकी डेंसिटी फाइंड आउट कर सकते हो, समझ रहे हो। तो वो क्या होगा, अल्टीमेटली आपको उस फ्लूइड का डेंसिटी फाइंड करना है, उसके लिए हो सकता है या तो वो आपको रिलेटिव डेंसिटी दे दे, हो सकता है या तो आपको वो स्पेसिफिक ग्रेविटी दे दे, तो उसके बिहाफ पे आप ये सारी चीजें फाइंड कर पाएंगे, ठीक है। समझ आया क्यों पढ़ा रहा हूं ये सारी बातें? चलो भाई, छापना है कुछ इसमें से, छाप लो, हो गया। चलिए बेटा जी, <clears throat> तो आगे बढ़ते हैं हम लोग, आ जा। हाँ, and now let's talk about the pressure. देखो भाई, प्रेशर के बारे में तुम पहले से जानते हो, तो कुछ भी ऐसा नहीं है मेरे पास बताने के लिए कि मैं तुम्हें कुछ नया बता दूं, फिर भी मैं बताऊंगा, फिर भी मैं बताऊंगा। भाई प्रेशर क्या होता है? It is nothing but the force upon area. बचपन में पढ़ा था, है ना सब, बिल्कुल पढ़ा था। प्रेशर होता है फोर्स अपॉन एरिया, लेकिन आज मैं इसकी परिभाषा को थोड़ा सा मॉडिफाई करता हूं एंड मैं बोलता हूं it is not force upon area but it is actually the thrust upon area. Sir क्या मतलब है थ्रस्ट का? है फोर्स में क्या बुराई थी ऐसी? थ्रस्ट लिखने से क्या आप स्टाइल मारना चाहते हैं, ये बताना चाहते हैं कि ज्यादा चीजें आती है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं। देखो बेटा, जब भी मैं बोलता हूं थ्रस्ट, तो थ्रस्ट मतलब होता है एक ऐसा फोर्स जो कि सरफेस के परपेंडिकुलर है। जब भी मैं बोलता हूं थ्रस्ट, तो थ्रस्ट मतलब एक ऐसा force which is perpendicular to the surface, force which is Perpendicular to the surface. हाँ, ये जरूरी था। प्रेशर सिर्फ वही फोर्स लगा सकता है जो कि सरफेस के परपेंडिकुलर है। हर कोई तुच्चा पुच्चा सा फोर्स आके प्रेशर नहीं लगा सकता। प्रेशर लगाने का अधिकार सिर्फ उसी फोर्स को है जो कि सरफेस के परपेंडिकुलर होगा। जैसे कि मान लीजिए ये कोई सरफेस है, इस पे एक फोर्स यहां ऐसा लग रहा है, एक फोर्स यहां ऐसा लग रहा है, एक फोर्स इस पे ऐसा लग रहा है, तो यहां पे ये F1 हो जाएगा, ये F2 हो जाएगा, ये F3 हो जाएगा। बेटा जी मैं देख रहा हूं कि तीन फोर्सेस हैं जिनमें से एक फोर्स इसके परपेंडिकुलर है, बाकी ये वाला फोर्स यहां पे मान लीजिए अल्फा एंगल पे लग रहा था, ये वाला फोर्स यहां पे बीटा एंगल पे लग रहा था। तो कोई मुझसे पूछे कि प्रेशर कितना है, तो प्रेशर के लिए कुछ बच्चे दिमाग लगाएंगे, बोलेंगे सर ये सरफेस एरिया इसका ए हो जाएगा, A is the surface area of this surface, तो pressure will be F1 by A plus F2 by A plus F3 by A। भैया स्केलर होता है कि वेक्टर होता है? Pressure is a scalar quantity और a vector quantity. So pressure is actually the tensor quantity, but क्या है कि टेंसर क्वांटिटी हम नहीं पढ़ते हमारे सिलेबस में, इसलिए हम उसको स्केलर ही बोल देते हैं, ठीक है। तो प्रेशर स्केलर क्वांटिटी होता है, क्यों होता है अभी बता देता हूं, बता देता हूं थोड़ी सी मतलब जस्ट फील देने की कोशिश करूंगा उसकी मैं कि क्यों हम उसको स्केलर बोल रहे हैं। वैसे तो पॉइंट ये होता है कि भैया डायरेक्शन तो डिफाइन कर सकते हो कि भाई ये देखो इधर की तरफ हम प्रेशर का डिफाइन करते हैं, लेकिन क्या है ना वो वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन को फॉलो नहीं कर पाता। तो भाई वेक्टर्स लॉ ऑफ एडिशन को फॉलो नहीं करा तो वेक्टर कैसे हो सकता है फिर? तो ठीक है, तो हमने बोला ये क्या है, टेंसर क्वांटिटी है। टेंसर हमारे सिलेबस में नहीं है तो हम उसको क्या बोल देते हैं, स्केलर ही बोल देते हैं। तो pressure is a scalar quantity, directly add किया जा सकता है, लेकिन तुम अगर ये करोगे तो ये बात गलत हो जाएगी बिल्कुल। क्यों सर ये गलत क्यों हो गया? हर फोर्स प्रेशर नहीं लगा सकता है, सिर्फ वही फोर्स प्रेशर लगाएगा जो सरफेस के परपेंडिकुलर है। तो सरफेस के परपेंडिकुलर F2 है, सरफेस के परपेंडिकुलर F1 का कंपोनेंट आएगा which is your given by F1 sine of beta, और यहां से F3 sine alpha. हाँ, तो प्रेशर को डिफाइन किया जाएगा F1 sine of beta divided by A plus F2 by A plus F3 sine alpha by A। हाँ, अब सही है, ठीक है, अब ये बात सही बोली, क्योंकि हर कोई फोर्स ने प्रेशर नहीं लगा सकता। ये इसका ये वाला कंपोनेंट देखना बेटा, F3 cos alpha, क्या ये रेस्पॉन्सिबल है प्रेशर लगाने के लिए? आहा, ये कंपोनेंट देखो बेटा, F1 cos beta, क्या ये फोर्स प्रेशर लगा सकता है क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं लगा सकता। तो प्रेशर के लिए जब आप डिफाइन करते हो तो फोर्स बोलना काफी नहीं है, आपको बोलना पड़ेगा it should be the normal force, या फिर आप इसको बोलिए थ्रस्ट फोर्स। हाँ, अगर कुछ लोग आपको बोलते हैं कि it is the normal force upon area, हाँ मैं एग्री कर दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है।
कोई प्राणी अगर आपसे बोले it is the normal force upon area, तो बेशक मैं मना नहीं करूंगा, ठीक है। नॉर्मल फोर्स यानी वो वाला फोर्स जो कि सरफेस के परपेंडिकुलर है। हर फोर्स प्रेशर नहीं लगा सकता, सिर्फ वही लगाएगा जो सरफेस के परपेंडिकुलर। तो F1 के लिए बोलोगे तो F1 को मैं मंजूरी नहीं दूंगा, लेकिन हां F1 का वो कंपोनेंट जो सरफेस के परपेंडिकुलर है वो फोर्स वो प्रेशर लगा सकता है। F3 के लिए बोलूंगा तो मैं उसको अलाउ नहीं करूंगा। F3 का वो कंपोनेंट जो सरफेस के परपेंडिकुलर है वो प्रेशर लगा सकता है, और F2 तो सरफेस के परपेंडिकुलर था ही सही। F1 cos beta, आहा, F1 cos alpha, आहा। समझे बात को? प्रेशर की परिभाषा में मॉडिफिकेशंस किए, समझे क्या? पक्का? सच में? अच्छा, अब देखो जरा फील लेने की कोशिश करते हैं। वैसे तो देखो बहुत अच्छी बात नहीं होगी अगर ऐसे बताऊं मैं तुम लोगों को, लेकिन फिर भी चलो जस्ट ऐसे ही। <clears throat> क्या आपने डायरेक्शन फिक्स कर दिया कि सर मैं तो वही डायरेक्शन वाले लूंगा जो कि सरफेस के परपेंडिकुलर है? सो डायरेक्शन फिक्स हो गया, यानी कि आप वही फोर्सेस कंसीडर करोगे जो परपेंडिकुलर टू द सरफेस है। सो डायरेक्शन से अब कोई लेना देना ही नहीं है। बची कहानी मैग्नीट्यूड पे। भाई साहब पहली बात तो वही फोर्स लूंगा जो सरफेस के परपेंडिकुलर है, डायरेक्शन की कहानी खत्म हो चुकी है। दूसरी बात मैं फोर्सेस के मैग्नीट्यूड से डील करूंगा, एरिया का मैग्नीट्यूड डील करेंगे, कहानी खत्म हो जाएगी। बट मत पढ़ो यार, बिल्कुल घटिया सी बात है, मुझे बताना भी नहीं था, पता नहीं क्यों मैंने तुम्हें बता दी। चलो ठीक है, ये बात ध्यान रहेगी बेटा, आप वो फोर्सेस लेंगे जो सरफेस के परपेंडिकुलर होते हैं और अपॉन में एरिया डिफाइन करके। देखो भाई प्रेशर क्या होता है, टेंसर क्वांटिटी होती है। ऐसी क्वांटिटीज होती है जिनके लिए हम डायरेक्शन को डिफाइन कर तो सकते हैं, लेकिन वो क्या है, वेक्टर लॉ ऑफ एडिशन को फॉलो नहीं कर पाते। सो इनके लिए हम क्या बोलते हैं कि भैया छोड़ दो, टेंसर वगैरह हमारे सिलेबस में नहीं है, हम नहीं जानते टेंसर क्या होता है, तो हम इसको क्या कंसिडर कर लेते हैं, स्केलर ही कंसिडर कर लेते हैं। तो तुम भी इज्जत के साथ, तुम भी इज्जत के साथ इनको स्केलर बोलते हुए आगे बढ़ जाना, कोई समस्या नहीं। अच्छा ओ ओ ओ यूनिट के बारे में बता दो, यूनिट क्या होगी सर जी? प्रेशर को आप लिखते हो यहां पे परपेंडिकुलर वाला फोर्स अपॉन एरिया, हाँ ये बोलना ठीक है, परपेंडिकुलर वाला फोर्स अपॉन एरिया। बेटा फोर्स की यूनिट न्यूटन, एरिया की unit metre square, newton per metre square is the unit. ये एसआई यूनिट होती है बेटा, ये क्या होती है, एसआई यूनिट होती है। क्या बोलेंगे इसको, एसआई यूनिट। पास्कल भी इसकी एसआई यूनिट होती है, तो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर बोले तो pascal, it is also the SI unit of the pressure. Pascal दिख जाए, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर दिख जाए, घबराने का नहीं, बोलना एसआई यूनिट है, बढ़िया चलने दो कहानी। छाप लो, छाप लो, छाप लो, जल्दी से इसको छाप लो, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। नोट कर लो।
हो गया। इसके अलावा एटमॉस्फेरिक प्रेशर का भी यूनिट होता है बेटा। इसके अलावा एक और प्रेशर होता है जिसको कहते हैं atmospheric pressure, such that one atmospheric pressure is equals to 1.01 10 की पावर 5 पास्कल। एक और होता है 1 bar is equals to 10 raised to power, I think ये 5 पास्कल होता है, देख लेना तुम लोग एक बार। तो कन्वर्जन है बेसिकली, ये बेसिकली क्या है बेटा, यहाँ पे कन्वर्जन है जिनके बारे में आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। एटमॉस्फेरिक प्रेशर 1 एटीएम बहुत बार पूछता है, ठीक है, बार के बारे में इतना नहीं पूछता तो हमें हटा देते इसको, लेकिन हाँ एटीएम के बारे में जरूर पूछता है। तो 1 ATM equals to 1.01 10 into 10 power 5 pascal, इसका थोड़ा सा ध्यान रखना। पास्कल बोलो, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर बोलो, कोई फर्क नहीं पड़ता इससे। क्लियर रहेगी बेटा प्रेशर की कहानी? बढ़े आगे, चलिए बेटा जी आगे बढ़ते हैं। Now let's check the variation of the pressure. तो बेटा जी प्रेशर के वेरिएशन को चेक करेंगे तो इसमें अलग-अलग केसेस आते हैं। तो पहला केस आता है हमारे पास उन फ्लूइड्स में जो कि रेस्ट पे है या फिर मूव कर रहे हैं तो यूनिफॉर्म स्पीड से मूव कर रहे हैं। ऐसे फ्लूइड जो या तो रेस्ट पे है या फिर यूनिफॉर्म स्पीड से मूव कर रहे हैं, उनके केस में प्रेशर में कैसे वेरिएशन आ सकता है वो चेक करेंगे। तो सबसे पहले केस में भी पहला केस ये आता है बेटा कि हॉरिजॉन्टल प्लेन में प्रेशर का वेरिएशन चेक किया जाएगा। सेकंड केस आता है कि हम हाइट या फिर डेप्थ के साथ प्रेशर का कैसा वेरिएशन आएगा वो देखेंगे। तो बेटा जी मान लीजिए कोई बीकर है हमारे पास, ये कोई बीकर है हमारे पास, इसके अंदर क्या है, फ्लूइड भरा हुआ है, फ्लूइड है बहुत सारा। अरे समझते हो ना फ्लूइड क्या होता है, पता नहीं सर, अरे पानी पानी पानी, हाँ आप समझ गए ना, बहुत बढ़िया। अब क्या होता है कि मुझे हॉरिजॉन्टल लेवल पे, हॉरिजॉन्टल लेवल पे मुझे प्रेशर चेक करना है कि कितना वेरी करता है। तो उसके लिए मैं दो पॉइंट्स मार्क करता हूं, ये पॉइंट एक हो जाएगा, ये पॉइंट बी हो जाएगा। कुछ भी नाम देता हूं, इसको ए बोल दिया, इसको बी बोल दिया। तो मैंने क्या किया, हॉरिजॉन्टल, सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पे प्रेशर के वेरिएशन को चेक करने के लिए दो पॉइंट्स मार्क कर दिए। बेटा जी इनके अक्रॉस एक क्रॉस सेक्शनल एरिया लगा दीजिएगा, इनके अक्रॉस एक क्रॉस सेक्शनल एरिया लगा दिया हम लोगों ने, such that area along A is equals to area along B। इन दोनों के अक्रॉस मैंने क्या किया बेटा, क्रॉस सेक्शनल एरिया लगा दिए, ठीक है। इनको नाम दे देता हूं 1 एंड 2, थोड़ा अच्छा लगता है 1 2 देखने से, है ना। ये क्रॉस सेक्शनल एरियाज मैंने बना दिए बेटा, ये 1 ये 2। यहां पे area of 1 is equals to area of 2 हो जाएगा, area of 1 is equals to area of 2 हो जाएगा। ये मैंने आपको डिफाइन कर दिया यहां पे। अब क्या होता है बेटा, इन दोनों क्रॉस सेक्शनल एरिया को जोड़ दीजिए, तो जोड़ने पे यहां पे कुछ लेंथ आपको मिल जाएगी, let us say this is your L, ठीक है। तो यहां पे बेसिकली मैंने क्या किया, सिलेंड्रिकल सेगमेंट सा बना लिया, ठीक है, क्रॉस सेक्शन या बोल सकते हो या फिर जो भी आपको बोलना है, एक सिलेंडर के फॉर्मेट का मैंने यहां पे क्रॉस सेक्शन टाइप का बना लिया है। अब मैं इसके ऊपर चर्चा करता हूं, तो इसको मैं अलग से बना लूं यहां पे, तो मान लो एक सिलेंडर यहाँ पे बन गया और इसको मैं फ्लूइड के अंदर रख दूँ तो क्या होगा बेटा? फ्लूइड इसके ऊपर यहाँ से प्रेशर लगाएगा परपेंडिकुलर टू द सरफेस, यहाँ से भी प्रेशर लगाएगा परपेंडिकुलर टू द सरफेस। बेटा जी यहाँ पे जो प्रेशर लगेगा इट इज गिवन बाय इधर लगने वाला फोर्स इनटू इधर लगने वाला क्रॉस सेक्शनल एरिया। यहाँ पे जो प्रेशर लगेगा इट इज गिवन बाय यहाँ लगने वाला फोर्स इनटू यहाँ लगने वाला क्रॉस सेक्शनल एरिया। ठीक है, क्लियर है की बातें? अरे हाँ कि ना। यहाँ पे प्रेशर कितना था P1, यहाँ पे प्रेशर कितना था P2। ऐसे ही तो होता है, कुछ और होता है क्या? नहीं होता ना, यही होता है। ठीक है, यहाँ से प्रेशर लग रहा था P1 वाला, वहाँ से प्रेशर लग रहा था P2 वाला, और बेटा जी इसके अलावा और कहीं से प्रेशर लग रहा था क्या? हम्म, अरे परपेंडिकुलर टू द सरफेस और कहीं से प्रेशर डिफाइन करना है तो कर दीजिए। यहाँ पे प्रेशर P1 हो गया, यहाँ पे प्रेशर P2 हो गया, है ना। ठीक है, अब क्या होगा, प्रेशर का वेरिएशन देखना है मुझे। तो साहब फ्लूइड कहाँ है? रेस्ट पे है। सर फ्लूइड रेस्ट पे है तो यहाँ पे इन पे लगने वाला जो नेट फोर्स होगा बेटा दैट विल बी जीरो। सिंस ये फ्लूइड क्या है, रेस्ट पे है, तो इन पे लगने वाला नेट फोर्स कितना होगा, जीरो होगा। भाई एक फोर्स यहाँ से लग रहा था, एक फोर्स यहाँ से लग रहा था, एक प्रेशर, प्रेशर मतलब अरे वो अल्टीमेटली क्या है भाई, ऐसा force which is perpendicular to the surface. तो ये सरफेस है, इसके परपेंडिकुलर, ये सरफेस है, इसके परपेंडिकुलर, एक फोर्स यहाँ से लगा, एक फोर्स यहाँ से लगा, दोनों का क्रॉस सेक्शनल एरिया सेम है, तो प्रेशर का रिलेशन नहीं निकाल सकते क्या? देखो भाई क्या आंसर बनता है इसका। हाँ भाई <clears throat> तो क्या करें यहाँ पे, अच्छा चलो फोर्स से डिफाइन कर देता हूँ चीजों को, है ना, फोर्स से डिफाइन कर देते हैं। यहाँ पे लगा दिया भाई F1 वाला फोर्स, यहाँ से लगा दिया F2 वाला फोर्स, क्योंकि नेट फोर्स तो जीरो है। भाई नेट फोर्स अगर जीरो है, पूरा फ्लूइड रेस्ट पे है, तो ये तो इमेजिनरी है ना, असल में तो यहाँ पे भी फ्लूइड ही था, तो ये भी इस पे भी क्या लगेगी कहानी, नेट फोर्स जीरो वाली कहानी इस पे भी लग जाएगी क्या बेटा? भाई क्यों? क्योंकि सर ये तो फ्लूइड के अंदर बनाया था आपने, असली का डब्बा थोड़ी है, ये तो सोच रहे हो तुम, ये तुम्हारे दिमाग में चल रहा है। असली में तो क्या था, फ्लूइड था असली में तो। ये सारी चीजें तो तुमने दिमाग में बनाई है कि अच्छा ऐसा दो पॉइंट्स होंगे, दो पॉइंट्स पे क्रॉस सेक्शन बनाया होगा, उनको जोड़ा होगा, तो एक ऐसा सिलेंडर जैसा दिख रहा होगा, ये तुम दिमाग में सोच रहे हो। फिर हमने सोचा कि इस वाले पॉइंट पे फोर्स लगा रहा होगा फ्लूइड, क्योंकि फ्लूइड इसको प्रेस करेगा इधर, फ्लूइड इधर भी प्रेशर लगाएगा, है ना। तो भाई फ्लूइड ने इधर वाले सरफेस पे पॉइंट वन पे फोर्स लगाया F1, इधर वाले पे फोर्स लगाया F2, क्योंकि साहब फ्लूइड तो रेस्ट पे था, फ्लूइड अगर रेस्ट पे था तो नेट फोर्स जीरो हो गया, तो बेटा जी यहाँ पे F1 बराबर F2 हो जाता था। अब pressure equals to force upon area बोलते थे आप लोग, प्रेशर को क्या बोलते थे, फोर्स अपॉन एरिया बोलते थे। तो भाई पहले वाले केस में प्रेशर की बात करें तो P1 equals to F1 by A, तो F1 will be equals to बेटा जी P1 into A। सिमिलरली अगर मैं यहाँ पे सेकंड वाले सरफेस की बात करूँ तो सेकंड वाले क्रॉस सेक्शन पे अगर मैं बात करूँ तो F2 will be equals to P2 into A हो जाएगा फिर।
F2 क्या हो जाएगा, P2 into A हो जाएगा। तो F1 की जगह मैंने लिखा P1 into A is equals to F2 की जगह हो जाएगा P2 into A, A से A खचाखच हो जाएगा and we are left with P1 equals to P2। तो हमें क्या देखने को मिला कि साहब सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पे क्या देखने को मिल रहा है, सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पे प्रेशर सेम रहता है, इट डजंट मैटर। आप पहले वाले पॉइंट पे बात करो, आप दूसरे वाले पॉइंट पे बात करो, आप तीसरे वाले पॉइंट पे बात करो, आप चौथे पॉइंट पे बात करो, आप पांचवें पॉइंट पे बात करो, if they are on the same horizontal level, अगर वो सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पे है तो हर एक पॉइंट पे प्रेशर सेम रहेगा। तो यहां लिख देता हूं कि P1 is equals to P2 is equals to P3 is equals to P4 is equals to P5, क्योंकि सारे के सारे पॉइंट सेम लेवल पे है तो सेम लेवल पे प्रेशर सेम ही रहेगा बेटा, ठीक है। अब ऐसे ही विड्थ और डेप्थ के साथ में भी वेरिएशन आता है, लेकिन उससे पहले इसको नोट कर लो, फिर हम आगे बढ़ते हैं। विड्थ के साथ या सॉरी हाइट या फिर डेप्थ के साथ भी इसका वेरिएशन आता है, तो वो वेरिएशन कैसे आएगा वो भी मैं बताता हूं, पहले इसको नोट कर लीजिए फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। हो गया, सभी ने नोट किया? चलिए बेटा जी <clears throat> तो आगे बढ़ते हैं। ये हमारा आ, <clears throat> एक मिनट रुको, हाँ ये वो वाला केस था जिसमें कि फ्लूइड अंडर कांस्टेंट एक्सेलरेशन होते हैं। उसमें भी हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन की बात करेंगे, वर्टिकल डायरेक्शन की बात करेंगे और रोटेशन की बात होगी। लेकिन ऐसा होगा इसमें कि सपोज ये कोई बीकर है बेटा और ये बीकर के अंदर फ्लूइड है, तो फ्लूइड ऑल्दो अभी भी रेस्ट पे है, समझना। तुम बोलोगे कि सर आपने तो बोला था हाइड्रोस्टैटिक में फ्लूइड रेस्ट पे होता है, आपने तो कहा था हाइड्रोस्टैटिक में फ्लूइड रेस्ट पे होता है। बेटा जी फ्लूइड अभी भी रेस्ट पे है, ये कंटेनर को एक्सेलरेट करा रहे हो आप। हाँ, ऐसे केस में हम प्रेशर का वेरिएशन चेक करेंगे कि यहां पे और यहां पे कितने प्रेशर में वेरिएशन आएगा। ये कंटेनर एक्सेलरेट कर रहा है, इस केस में प्रेशर का क्या वेरिएशन आएगा वो भी हम देखेंगे, ठीक है। फिर वर्टिकल डायरेक्शन में अगर एक्सेलरेट करा तो फिर क्या वेरिएशन होगा वो भी देखेंगे। फिर अगर इसको मैं पकड़ के ऐसे गोल गोल घुमा दूं तो फिर क्या वेरिएशन आएगा प्रेशर्स में, वो भी चेक किया जाएगा। तो ये सारे केसेस अभी हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले हम चर्चा कर रहे थे फ्लूइड की जो कि रेस्ट पे था, है ना। तो उसमें पहला पार्ट बेटा जी हमने कंप्लीट कर लिया था जिसमें variation of pressure in fluid at rest हम फाइंड कर रहे थे and variation of the pressure at the two points in the same horizontal direction. बेटा सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पे अगर दो पॉइंट्स हमारे पास आ जाएं, जैसे कि आपने देखा बीकर, बीकर के अंदर फ्लूइड और यहां पे दो पॉइंट्स मार्क किए, पॉइंट नंबर वन और यहां पे point number two. Since they are on the same level बेटा, सिंस ये दोनों सेम लेवल पे है तो मैंने क्या बोला कि P1 और P2 बराबर होते हैं, जिसका प्रमाण अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको दे दिया था।
ठीक है, अब वो बोलता है कि भैया ये तो चलो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में हो गए, अगर यही पॉइंट्स वर्टिकल डायरेक्शन में होते तो क्या करते फिर? यही पॉइंट्स अगर वर्टिकल डायरेक्शन में हो तो क्या होगा? जैसे कि आप देख रहे हो variation of the pressure at the two points in the different height या फिर डेप्थ। पहला पॉइंट मैंने यहां पे बना लिया और दूसरा पॉइंट अब यहां पे बनाया है। पहला पॉइंट यहां पे है, दूसरा पॉइंट यहां पे। बेटा दोनों के बीच में वेरिएशन है हाइट का, बिल्कुल है सर। तो इस केस में अगर कोई आपसे पूछ ले कि भैया बताना अब प्रेशर का क्या वेरिएशन आएगा, तो हम पुराने तरीके पे जाएंगे, यहां पे क्रॉस सेक्शन बनाएंगे बेटा, यहां पे दूसरा क्रॉस सेक्शन बनाएंगे और इनको आपस में जोड़ देंगे। पहला क्रॉस सेक्शन यहां पे बनाया, दूसरा क्रॉस सेक्शन यहां पे बनाया, दोनों क्रॉस सेक्शंस को जोड़ती हुई लाइनें बना दी। इसको मैं इस बार एच से डिनोट कर रहा हूं क्योंकि वो हाइट वाली बात होगी। पिछली बार वो लेंथ के फॉर्मेट में था इसलिए एल से डिनोट कर दिया था, इस बार बेटा जी वो हाइट के फॉर्मेट में आ रहा है इसलिए मैंने एच से डिनोट कर दिया। इसके अलावा और कोई मतलब ऐसा मेरी मंशा नहीं है इसको एच लिखने की, सिर्फ ऐसे लिख दिया कि वर्टिकल में हाइट से डील की जाती है तो एच के फॉर्मेट में डिफाइन करते बेटा, क्योंकि फ्लूइड अभी भी रेस्ट पे है बेटा, फ्लूइड हमारा अभी भी रेस्ट पे है। तो एक काम करते हैं, ये फ्लूइड असली में था जिसमें तुमने ये चीज सोची है कि यहां पे एक पॉइंट वन है, यहां पे एक पॉइंट टू है। पहला क्रॉस सेक्शन हमने बनाया जो कि पॉइंट वन को कवर कर रहा है, दूसरा क्रॉस सेक्शन बनाया जो पॉइंट टू को कवर कर रहा है। दोनों क्रॉस सेक्शंस को मिलाते हुए लाइन बना दी मैंने। बेटा जी कहने वाली बात यह है कि दोनों का क्रॉस सेक्शन सेम होगा, यानी ए वन बराबर होगा ए टू के, दोनों क्रॉस सेक्शन सेम होंगे यहां पे, कहने वाली बात यह है, ठीक है। चलो बढ़िया, तो ये यहां पे ऊपर वाले का जो एरिया है नीचे वाले के भी वही एरिया होगा। तो इस पार्ट को मैं अलग से बना लेता हूं। इस पार्ट को जब मैंने अलग से बनाया तो ये कुछ इस प्रकार से भी दिखेगा बेटा। ये पॉइंट वन था हमारा और ये हमारे पास पॉइंट नंबर टू था। एक बात बताओ, क्या ये फ्लूइड के अंदर था? हाँ सर। तो यहां से फ्लूइड इसको प्रेशर करेगा? हाँ बिल्कुल करेगा। इस पे एक फोर्स लगाएगा, इधर की तरफ फोर्स लगाएगा बेटा, जिसको हमने नाम दिया एफ वन। इधर की तरफ से भी फ्लूइड इस पे एक फोर्स लगाएगा जिसको नाम दिया एफ टू। बेटा इस कंटेनर के अंदर भी तो फ्लूइड है। हाँ साहब। अरे सोचो ना, ये इमेजिनरी आपने बनाया है तो क्या इसके अंदर फ्लूइड नहीं होगा? बिल्कुल होगा। तो हमने बोला साहब इसके अंदर भी क्या था? फ्लूइड था। और जब इसके अंदर फ्लूइड था तो उसका खुद का कोई वेट नहीं होगा क्या? वो फ्लूइड ऐसे ही फालतू बैठा है, उसका भी खुद का कोई वेट होगा। तो हमने बोला उसका भी वेट यानी कि mg acting in the downward direction, ठीक है। तो ऊपर से तो फ्लूइड इस सरफेस को दबा रहा था, नीचे से भी फ्लूइड इस सरफेस को दबा रहा था, अंदर का जो फ्लूइड है उसका खुद का वेट नीचे लग रहा है, और क्योंकि ये पूरा सिस्टम रेस्ट पे था बेटा तो ये भी तो रेस्ट पे होगा। तो मैंने बोला साहब नेट फोर्स जीरो कर दीजिए।
क्या कर देंगे? नेट फोर्स को जीरो कर देंगे। नेट फोर्स जैसे ही जीरो किया तो मैंने देखा भाई नीचे लगने वाले फोर्सेस कौन कौन से, F1 प्लस mg, ये वाला फोर्स ऊपर लग रहा है इसलिए माइनस का F2 should be zero, net force zero कर दिया मैंने। F2 को उधर भेज दीजिए तो F1 माइनस का F2, या फिर एक काम करते हैं F2 को उधर भेज दिया तो हो जाएगा F2 माइनस का F1 should be equals to mg। तो देख रहा है विनोद क्या हुआ, पिछली बार तो जीरो हो गया था लेकिन इस बार जीरो नहीं हुआ, इस बार क्या बन गया, mg बन गया। ओहो, पहले तो दोनों फोर्सेस बराबर आ रहे थे जिसकी वजह से प्रेशर बराबर हो रहा था, लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ। इस बार दोनों फोर्सेस के बीच का एक डिफरेंस आ गया जो कि mg को डिनोट कर रहा है, और क्योंकि डिफरेंस पॉजिटिव है, क्योंकि डिफरेंस पॉजिटिव है तो मैं समझ रहा हूं कि F2 बड़ा होने वाला है F1 से। नहीं समझे बात को? अरे यार ये F2 उधर चला गया तो माइनस का F2 बन गया प्लस का F2, ये प्लस का F1 उधर चला गया बन गया माइनस का F1, F2 minus F1 plus का mg। F2 minus F1 करने से हमें पॉजिटिव चीजें मिल रही है। भैया मास कभी नेगेटिव होता है क्या? है मास नेगेटिव नहीं होता ना? नहीं। G का वैल्यू नेगेटिव होता है क्या? नहीं होता सर। तो ये पॉजिटिव टर्म मिलेगा, तो इससे मैं एक चीज तो समझ रहा हूं कि F2 बड़ा होने वाला है F1 से। इससे एक बात तो मुझे समझ आ गई कि F2 बड़ा होगा F1 से। बेटा जी F2 को लिखते हैं P2A माइनस F1 को लिखेंगे P1 इंटू A। भैया फोर्स होता है pressure into area should be equals to mg। हाँ, तो अगर F2 बड़ा है F1 से तो मैं बोलूं क्या P2 बड़ा होगा P1 से? ऑब्वियसली बात है सर, सोचने वाली बात ही नहीं इसमें। भाई <clears throat> मास कितना होगा इसके अंदर जो फ्लूइड है उसका मास तुम्हें पता है? नहीं पता सर, लेकिन मैं एक चीज जानता हूं कि यह हाइट है h और ये क्रॉस सेक्शनल एरिया है a, एंड इवन ये वाला भी क्रॉस सेक्शनल एरिया है a। मैं ये जरूर जानता हूं, मैं ये नहीं जानता कि इसके अंदर का मास कितना है, लेकिन मैं जानता हूं कि ये हाइट h है, ये क्रॉस सेक्शनल एरिया A है, ये भी क्रॉस सेक्शनल एरिया A है, और अंदर क्योंकि पानी भरा होगा तो उसकी डेंसिटी भी मुझे पता होगी, अंदर जो भी पानी या फिर फ्लूइड होगा उसकी डेंसिटी भी पता होगी। तो यहां से एक रिलेशन आता है बेटा, density equals to mass upon volume का। तो यहां से मास को लिखा जाता है डेंसिटी इंटू वॉल्यूम। अब भाई इसका वॉल्यूम अगर कोई तुमसे पूछ ले तो क्या बोलोगे, एरिया इंटू हाइट। तो इसको लिखोगे वॉल्यूम को एरिया इंटू हाइट। तो मास को लिखते हैं डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, वॉल्यूम को लिखते हैं एरिया इंटू हाइट। हमने लिख दिया, एम की जगह इसको लिख दीजिए। तो एम की जगह जब हम इसको लिखेंगे तो it comes out be P2 minus का P1 into A should be equals to mass की जगह पे density into area into height, density into area into height into G. भाई एरिया से एरिया खचाखच हो गए and we are left with rho g h. So P2 minus का P1 should be equals to rho g h.
तो क्या देखने को मिला हमें? हमें देखने को मिला कि साहब इस बार P1 P2 बराबर नहीं है, यानी कि दोनों पॉइंट्स पे प्रेशर सेम नहीं है, बल्कि चेंज हो जाएगा प्रेशर। और नीचे की तरफ जितना नीचे जाते जाओगे प्रेशर उतना ज्यादा होता जाएगा। अरे भाई यहां से साफ पता चल रहा है तुम्हें कि P2 बड़ा है P1 से, यानी कि फ्लूइड में अगर तुम नीचे जा रहे हो तो प्रेशर इंक्रीज हो रहा है। तो भाई सबमरीन वगैरह में भी तो यही सिनेरियो होता है, एक लिमिट डिसाइड होती है कि समुद्र में जब हम जा रहे हैं तो किसी एक पर्टिकुलर डेप्थ तक जा सकते हैं, उससे ज्यादा डेप्थ पे जाओगे तो सबमरीन को भी खतरा होता है, क्योंकि वहां पे प्रेशर इतना ज्यादा होता है कि उसकी वॉल्स को वो क्या कर सकता है बेटा, क्रश कर सकता है। सो अल्टीमेटली हम ये समझ गए कि पानी में या फिर किसी भी फ्लूइड में जितने डेप्थ पे हम जाते जाएंगे प्रेशर उतना ही ज्यादा इंक्रीज होता जाएगा। इसको एक और तरीके से लिखते हैं जो अक्सर तुम्हें कहीं किताबों में या कहीं और देखने को मिल जाए, it is P2 is equals to P1 plus का रो जी एच। ठीक है, तो समझ गए, सेकंड वाले पॉइंट पे जो प्रेशर होगा वो पहले वाले पॉइंट का प्रेशर प्लस इस फ्लूइड का प्रेशर, वो है रो जी एच। ये जो फ्लूइड इसके अंदर भरा है इसका प्रेशर रो जी एच। समझ लो, जस्ट कहने वाली बात है। ठीक है, तो क्या समझे बात को कि साहब सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पे प्रेशर सेम होगा, सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पे प्रेशर सेम होगा, वर्टिकल लेवल पे प्रेशर में वेरिएशन आएगा, ऊपर प्रेशर कम होगा, नीचे प्रेशर ज्यादा होगा। समझ गए बात को? इसको छाप लो जल्दी से, फिर हम आगे बढ़ते हैं। ठीक है भाई, नोट किया सभी ने पक्का? चलो भाई, तो यार अगर कोई तुमसे ऐसा सवाल पूछ ले, कोई फालतू फालतू का सवाल दे दे, कुछ भी कुछ भी बना के, जैसे कि ये कोई बीकर सा बना दिया उसने, एक बीकर उसने ये वाला बना दिया है ना, एक बीकर उसने ऐसा बना दिया यहां से लेके ये पूरा मटके जैसा, और कुछ भी कुछ भी बना दो, एक बीकर उसने ऐसा वाला बना दिया। ठीक है, ऐसे अलग अलग करके उसने बहुत सारे बीकर बना दिया और पूछ लिया कि भाई इसमें ये वाला पॉइंट ए है, ये वाला पॉइंट बी है, ये वाला पॉइंट सी है और ये वाला पॉइंट डी है। उसने बोला कि साहब सारे बीकर्स में हमने सेम फ्लूइड को फिल करके रखा है। उसने क्या बोला, सारे फ्लूइड्स, सारे बीकर्स में हमने सेम फ्लूइड को फिल करके रखा है, तो find the relation between the pressures of A B and C. A B C पे जो प्रेशर्स है बेटा उनमें क्या रिलेशन होगा ये आपको बताना पड़ेगा, है ना। क्या बोला इन्होंने कि भाई साहब सारे के सारे बीकर्स में हमने सेम फ्लूइड को फिल करके रख दिया, सेम फ्लूइड को फिल करा तो सारे बीकर्स में जो पॉइंट्स हमने मार्क करके रखे हुए हैं, सारे बीकर में जो हमने पॉइंट्स मार्क करके रखे हैं, इन पॉइंट्स पे प्रेशर में क्या रिलेशन आएगा।
तो कुछ लोग बोलते हैं कि साहब ए में प्रेशर ज्यादा हो जाएगा, बी में कम होगा, सी में उससे कम होगा, डी में उससे कम होगा। फिर कुछ बोलते हैं कि डी में सबसे ज्यादा होगा, सी में उससे कम होगा, बी में उससे भी कम होगा, ए में उससे भी कम होगा। फिर कुछ लोग बोलते हैं सब में बराबर होगा। तो, तो क्या तुम लोग कहते हो कि ए पे जो प्रेशर होगा, बी पॉइंट पे भी उतना ही प्रेशर होगा, सी पे भी उतना ही होगा और डी पे भी उतना ही होगा? तुम उन लोगों में से हो जो ये बात कहते हैं, हैं? क्या तुम भी उन्हीं लोगों में से हो जो ये बात कहते हैं कि साहब ए पे, बी पे, सी पे और डी पे प्रेशर सेम होगा? मैं उन लोगों में से हूं क्योंकि मैं एक बात जानता हूं कि साहब अगर आपने सेम फ्लूइड को फिल करके रखा है तो A B C D points जब मैंने देखे तो मुझे पता चला they are all on the same level, और जब सेम लेवल पे है तो ए पे जो प्रेशर होगा वो बी पे भी वही होगा और सी पे भी यही होगा और डी पे भी यही होगा। ऐसे सवाल बोलता है कभी कभार वो, है ना। तो बेटा ऐसा सवाल आ जाए तो घबरा मत जाना, कर लोगे तुम लोग। बाकी hc verma तो हम करेंगे सही, तो उसमें तो और अच्छे लेवल के सवाल हमें मिल जाएंगे। क्लियर है बातें सभी को? पक्का मिटा दो इसको मैं। चलिए भाई ठीक है, तो अब हम आगे बढ़ते हैं बेटा, हमारे अगले केस की ओर आते हैं जिसमें कि हम बात करेंगे वेरिएशन ऑफ द प्रेशर। ठीक है, <clears throat> प्रेशर का वेरिएशन बात करेंगे इन फ्लूइड्स एट रेस्ट और एट द, ये तो हो गया ना हमारा केस, है ना, ये वाला केस तो हमने कर लिया ना। हाँ, अगला केस आएगा जिसमें कि, हाँ ये वाला बिल्कुल, तो अगला केस आएगा जिसमें फ्लूइड अंडर कांस्टेंट एक्सेलरेशन है। मैंने जैसा पहले भी बोल दिया था आपसे कि साहब कांस्टेंट एक्सेलरेशन का मतलब ये नहीं कि फ्लूइड फ्लो कर रहा है, मतलब ये है कि किसी बीकर के अंदर, किसी बॉटल के अंदर, किसी वास्क के अंदर, है ना, ये फ्लूइड है और हम उसको एक्सेलरेट कर रहे हैं। जैसे बॉटल है पानी की, उसके अंदर फ्लूइड भर दो, उसके बाद बॉटल को ऐसे आगे लेके जाओ, एक्सेलरेट कराया। उस केस में कैसे आप इसके प्रेशर के वेरिएशन को देखेंगे, है ना। तो उसमें तीन केसेस बनते हैं। पहला होता है कि भाई बीकर है, ग्लास में तुमने पानी भर लिया, ग्लास को हॉरिजॉन्टल एक्सेलरेट करो तो प्रेशर का वेरिएशन बताना है। फिर सेकंड चीज बोलता है कि भैया आपके पास क्या है, ग्लास था, उसको आप वर्टिकल एक्सेलरेट करो तो प्रेशर का वेरिएशन क्या होगा। फिर तीसरा होता है ग्लास में पानी है, इस ग्लास को घुमा दो तो फिर रोटेशन आएगा, तो प्रेशर का वेरिएशन क्या है। ये सारी बातें हम इस केस में करेंगे। ठीक है बेटा, तैयार हो सभी लोग? चलिए भाई, तो फिर <clears throat> सबसे पहला केस लेके आते हैं हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में। मैं थोड़ा सा हिंट यहीं दे देता हूं भाई, आपके पास बीकर में पानी है, आपके पास बीकर में यहां पे पानी है। अब आप क्या कर रहे हो, इस बीकर को एक्सेलरेट करा दो। आप क्या करोगे बेटा, इस बीकर को एक्सेलरेट कराओगे, और जब आप इस बीकर को एक्सेलरेट कराओगे तो क्या होगा भाई, सीधी सी बात है, इस पानी क्योंकि एक एक्सेलरेटिंग फ्रेम में है, there is something pseudo force, है ना, तो ऐसी कुछ कहानी बनेगी। और ये लिक्विड का जो शेप है अब ऐसा ना होके कुछ अलग प्रकार का हो जाएगा। कैसा होगा, तो वो शेप कुछ इस प्रकार से हो जाएगा।
अनजान तो नहीं हो ना इस बात से तुम लोग? ऐसा ही होता है ना पानी का शेप। अरे यार करके देख लेना, एक डब्बा लेना, उसके अंदर पानी भरना, डब्बे को ऐसे एक्सेलरेट कराना, देखना पानी पीछे की तरफ आएगा और इस टाइप का शेप बना लेगा, है ना। तो इसमें दो तीन चीजें हमें फाइंड करनी होती है। सबसे पहली चीज तो यही फाइंड करनी है कि भाई ये जो यहां पे शेप बन रहा है इसका ये एंगल कितना बनता है, थीटा, ये कैलकुलेट करेंगे। दूसरी चीज, दो पॉइंट्स यहां पे मार्क करूंगा मैं, है ना, ये पॉइंट नंबर वन हो जाएगा, ये पॉइंट नंबर टू होगा। तो बेटा जी पॉइंट वन और पॉइंट टू पे क्या इस बार भी प्रेशर सेम है कि कुछ कहानी बदल जाएगी? दो चीजें मैं यहां पे फाइंड करने वाला हूं। सबसे पहली चीज तो ये फाइंड करूंगा कि भाई दो पॉइंट्स मैंने मार्क किए, point number one and point number two, तो क्या इस बार भी दोनों पॉइंट्स पे प्रेशर सेम होगा जैसे पहले हुआ करता था, because they are on the same horizontal level, दोनों के दोनों सेम लेवल पे है। और आपको याद है जब फ्लूइड रेस्ट पे था तो दोनों पॉइंट्स पे प्रेशर सेम लग रहा था, तो क्या इस बार भी पॉइंट पे प्रेशर सेम होगा या अलग-अलग होगा? ठीक है, अलग होगा तो कितना वेरिएशन आएगा वो निकालेंगे। दूसरी चीज ये यहां पे ये देखो, ये जो हमने देखा लिक्विड के शेप को, बेसिकली वो इंक्लाइन फॉर्मेट में आ चुका है, तो भाई उसका इंक्लिनेशन कितना होगा वो भी निकाल सकते हैं। साथ ही साथ ये एक्सेलरेशन कितना आएगा इन टर्म्स ऑफ थीटा वो भी फाइंड आउट कर सकते हैं। तो अलग-अलग चीजें हैं जो यहां पे हम फाइंड आउट कर सकते हैं। तो बारी-बारी से इसको सॉल्व करते हुए चलेंगे। तो मैं एक डायग्राम दिखा देता हूं जो हमारे लिए हेल्पफुल रहेगा। ये देखिए, सबसे पहला केस बेटा, variation of the pressure in the fluid under the constant acceleration, variation of the pressure at the two points when the fluid is in the horizontal acceleration. साहब यहां पे हॉरिजॉन्टल एक्सेलरेशन हो रहा है, ये रहा फ्लूइड, आप देख रहे हो उसका शेप कुछ अलग सा हो चुका है इस बार। Now we have two different points, point number one and यहां पे पॉइंट नंबर टू। इन दोनों पॉइंट्स में प्रेशर का क्या कोई वेरिएशन आएगा कि नहीं आएगा वो देख लेते हैं। तो साहब हमने क्या किया, इसको समझने के लिए यहां पे क्रॉस सेक्शनल एरिया बना दिया और एक क्रॉस सेक्शनल एरिया यहां पे बना दिया। यही करते थे हम लोग भाई, दो पॉइंट्स पे अगर मुझे प्रेशर निकालना है तो मैं क्या करता था, दोनों पॉइंट्स पे क्रॉस सेक्शनल एरिया बनाता था, सच दैट दोनों जगह पे एरिया सेम है बेटा, है ना। इन क्रॉस सेक्शनल एरियाज को मैं आपस में जोड़ देता था और जब मैं इनको आपस में जोड़ता था तो यहां पे एक लेंथ को डिफाइन करता था एल। मैंने बोला यहां का क्रॉस सेक्शनल एरिया कितना है ए, तो यहां का भी क्रॉस सेक्शनल एरिया कितना हो जाएगा बेटा जी ए। ये एक कॉलम बन जाता है, क्या बनता है, ये कॉलम बन जाता है। अब हम चर्चा करेंगे सिर्फ इस कॉलम की। कॉलम बोले तो ये जो सिलेंडर बना है इसको कॉलम कहेंगे बेटा, और ये कॉलम असली में नहीं है, ये आप सोच रहे हो, ये कॉलम इमेजिनरी है, आप अपने दिमाग में सोच रहे हो कि हाँ ऐसा कुछ कॉलम बना है यहां पे, तो इधर की तरफ लिक्विड ने फोर्स लगाया, इसको नाम दिया गया F1, इधर की तरफ लिक्विड ने फोर्स लगाया, इसको नाम दिया गया F2, और क्योंकि साहब ये कॉलम फ्लूइड के अंदर है जो कि आगे की तरफ एक्सेलरेट कर रहा है, तो इसको भी फर्दर हम क्या करते हैं बेटा, एक्सेलरेट करवा देते हैं। ठीक है, इसको हम क्या करेंगे बेटा, एक्सेलरेट करवा देते हैं।
या फिर एक और काम कर सकते हो, मतलब देखो अपने अपने ओपिनियन है, इस पे मैं कोई जोर जबरदस्ती नहीं दूंगा। इस कॉलम को अगर आप यहां पे बनाओ तो ऐसा बनेगा, यहां पे फोर्स लग रहा है F1 वाला, this is the point one बेटा, है ना, पहला वाला पॉइंट यहां था, दूसरा वाला पॉइंट यहां पे था, तो यहां पे फोर्स लगेगा F2 वाला। इसके अंदर फ्लूइड है बेटा कॉलम के अंदर, हाँ साहब बिल्कुल सही कहे हो सर आप, कॉलम के अंदर फ्लूइड है, बाहर भी फ्लूइड था, बाहर वाले फ्लूइड ने इन क्रॉस क्रॉस सेक्शनल एरियाज पे <coughs> फोर्स लगा दिया। बाहर भी फ्लूइड है, उन्होंने क्रॉस सेक्शनल एरियाज पे फोर्स लगाया, अंदर भी फ्लूइड है, बट साहब ये तो पूरा एक्सेलरेट कर रहा है, ये पूरा क्या कर रहा है, एक्सेलरेट कर रहा है, यानी कि ये जो फ्लूइड है इस टाइम पे एक एक्सेलरेटिंग फ्रेम में है, तो इसके ऊपर एक सूडो फोर्स भी लगा सकते हो आप लोग, मतलब ये आपकी इच्छा श्रद्धा पे है, इस पे कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। दो इक्वेशंस, एक ही इक्वेशन बनती है, आप किसी से भी बना दीजिए, जैसे कि मैंने यहां पे बनाई F1 माइनस का F2 should be equals to ma, where m is the mass of the fluid जो कि इस क्रॉस सेक्शन में है। मास ऑफ द फ्लूइड जो इस कॉलम के अंदर है उसका मास यहां पे पुट किया। बेटा ये F1 माइनस F2 एक्सेलरेशन उधर की तरफ हो रहा है, लिख दी इक्वेशन। सूडो फोर्स के तहत आप अगर बात करोगे तो ma इधर लग जाएगा, तो F1 माइनस ma माइनस का F2 should be zero, तो F1 minus F2 should be equals to ma, again वही कहानी बन जाएगी। तो ये आपकी मर्जी, आप सूडो फोर्स की कहानी लेके सॉल्व करोगे तो भी यही इक्वेशन बनेगी, सीधा F1 minus F2 is equals to ma करोगे तो भी यही कहानी बनेगी। M is the mass of the fluid जो कॉलम के अंदर है, समझ रहे हो बेटा? यहां पे पूरा फ्लूइड था, ये आपने सोचा ऐसा कि यहां पे कॉलम बन रहा होगा, ये आपने सोचा है दिमाग में। तो जैसे आपने एक इमेजिनरी कॉलम यहां रखा तो कुछ फ्लूइड कॉलम के अंदर आ गया, जो फ्लूइड कॉलम के अंदर है उसका मास m डिफाइन कर दिया। अब देखो भाई मास तो पता नहीं है, तो मैं जानता हूं density equals to mass upon volume होता है, तो यहां से मास को लिखा जा सकता है डेंसिटी इनटू वॉल्यूम। भाई साहब डेंसिटी ऑफ द फ्लूइड हमें पता होती है, इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं वो आपको दे देगा, क्योंकि अलग अलग फ्लूइड की डेंसिटी अलग अलग है, वो हम याद नहीं कर सकते। तो उसके लिए क्या होगा बेटा, वो आपको density of the fluid given होगी क्वेश्चन में, ठीक है। तो डेंसिटी पता होगी, वॉल्यूम की बात करें बेटा जी, इसका लेंथ कितना बोले थे आप? सर लेंथ बोले थे एल, क्रॉस सेक्शन कितना बोले थे? क्रॉस सेक्शन बोले थे ए। क्या दोनों तरफ का क्रॉस सेक्शन सेम था? जी सर, दोनों तरफ का क्रॉस सेक्शन सेम था। तो it will be your density rho into volume की जगह एरिया इनटू लेंथ एल, ठीक है। तो मास की जगह रो ए एल कर देना। बेटा जी F1 पे क्या लिखे सर? F1 को लिखते हैं P1 into area minus का P2 into area is equals to mass की जगह बेटा जी मैं लिखता हूं rho A L, rho A L dot acceleration A.
बेटा जी ए से ए सारे खत्म हो जाएंगे। सो P1 माइनस का P2 should be equals to rho L A. So P1 minus P2 क्या हो जाएगा बेटा जी, रो एल ए। तो आप देख रहे हो इस बार भी दोनों पॉइंट्स पे, दोनों पॉइंट्स पे प्रेशर सेम नहीं है, प्रेशर का डिफरेंस है। ठीक है, सबसे पहला केस जो हमने करा था जिसमें हमने क्या पढ़ा था बेटा, सबसे पहले वाले केस में हमने पढ़ा था कि सर फ्लूइड रेस्ट पे है और रेस्ट पे है तो उस टाइम पे सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पे प्रेशर सेम आ रहा था, किया था ना बेटा, P1 P2 बराबर आ रहे थे। लेकिन जैसे ही वो फ्लूइड एक्सेलरेट करने लग जाता है, अब फ्लूइड एक्सेलरेट कैसे करेगा साहब, उसको किसी कंटेनर के अंदर डालेंगे, वो कंटेनर एक्सेलरेट करेगा। उसको क्या करोगे, किसी कंटेनर के अंदर डालोगे, वो कंटेनर एक्सेलरेट करेगा। फ्लूइड को किसी कंटेनर के अंदर डाल के अब कंटेनर एक्सेलरेट करेगा। उस केस में सेम हॉरि-, ओहो ये क्या हो गया, उस केस में सेम हॉरिजॉन्टल लेवल पे प्रेशर सेम नहीं होता है बेटा जी, और वहां पे प्रेशर का डिफरेंस आ जाता है। वहां पे क्या आ जाता है, प्रेशर का वेरिएशन आता है, and the variation is given by rho L A, P one minus P two goes to rho L A. ठीक है, तो एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला तो हमें ये मिल गया हमारा, एक फॉर्मूला तो मिल गया। अब दूसरे फॉर्मूले की तरफ चलते हैं। आपने देखा यहां पे साहब इसका जो है कि थीटा एंगल पे ये क्या कर रहा है, लिक्विड थीटा एंगल पे क्या कर रहा है साहब, ये इंक्लाइन हो रहा है। तो इसको कैसे सॉल्व किया जाए, तो उसके लिए मैं इधर आता हूं, डायग्राम को दोबारा से बनाता हूं। क्या फ्लूइड का हाल ऐसा ही था बेटा कुछ? बिल्कुल सर। इसके अंदर आपने क्या बनाया था, एक कॉलम बनाया था, बिल्कुल बनाया था सर हमने कॉलम। ये पॉइंट वन था, ये पॉइंट टू था, इसका लेंथ था एल, और यहां पे इधर से लग रहा था प्रेशर पी वन और इधर से था पी टू, है ना बेटा। यहां पे इस पॉइंट पे प्रेशर कितना था पी वन, और इस पॉइंट पे प्रेशर कितना था पी टू। यहां से फोर्स लग रहा था एफ वन, यहां से फोर्स लग रहा था एफ टू। ठीक है, अब जरा गौर फरमा के सुनना बेटा, यहां से इस पॉइंट से ये कितने नीचे होगा, लेट अस से मैंने बोल दिया साहब ये है एच वन हाइट नीचे, यहां से ये वाला पॉइंट कितने नीचे है, मैंने बोला साहब ये है मान लीजिए एच टू हाइट नीचे। इसकी हाइट जो है from the, uh, this surface, surface से इसका जो डेप्थ है बेटा वो एच वन है, और सरफेस से सेकंड पॉइंट का जो डेप्थ है वो एच टू है। ठीक है, ठीक है।
बेटा ये लेंथ कितनी बोली थी? L। यहां पे ये कुछ एंगल थीटा बनाता है, वो थीटा मुझे कैलकुलेट करना होता है बेटा। ये कुछ एंगल थीटा बनाएगा जिसको कि मुझे कैलकुलेट करना होता है। ये जो हाइट है बेटा, ये वाली कितनी है सर? ये h2 है, ये h1 है, तो this height will be of h1 minus का h2। तो इस छोटे से ट्रायंगल से आपको नजर आ रही होगी एक बात है, क्या sir? From the triangle tan theta equals to perpendicular upon base. बोलो ना यार, इसके सरफेस से ये डेप्थ h1, इसके सरफेस से ये डेप्थ h2, ये h1, ये h2, h1, h2, भैया ये कितना साहब, यहां से h2 शुरू हो गया और यहां से h1, तो इतना सा part will be h1 minus h2। बोलो ये हाइट कितनी हो जाएगी सर? ये पूरी h1 उसमें से h2 को माइनस कर दीजिए, पूरी h1 उसमें से h2 को माइनस कर दीजिए, so left with h1 minus h2, तो ये बनेगा परपेंडिकुलर में h1 माइनस का h2 और बेस में L, क्योंकि ये तो L है, कॉलम का लेंथ है ना। ठीक है सर। अच्छा, तुमने P1 माइनस P2 किया, तुमने P1 माइनस P2 किया तो तुम्हें मिला रो एल ए, मिला कि नहीं? बिल्कुल मिला। हाँ, इसको साइड में रख लो थोड़ी देर के लिए, इक्वेशन वन बना के इसको साइड में रख लेते हैं, ठीक है। Tan theta h1 minus h2 by L आ रहा है बेटा, tan थीटा जो आ रहा है वो कितना आ रहा है? h1 minus h2 by L आ रहा है, ठीक है। अच्छा जी, और, और कुछ आ, इसके अलावा बेटा आप देख रहे हो यहां पे जो प्रेशर लगता है वो क्योंकि एटमॉस्फेयर के साथ है बेटा, यहां पे ये जो पॉइंट्स हमने बनाए थे, these points are on the surface, तो यहां पे एटमॉस्फेयर का प्रेशर लगेगा बेटा, ठीक है, समझते हो बात को। ये जो पॉइंट्स है ये कहां पे है सर? सरफेस पे है। सरफेस जो होती है वो एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में है, तो उन पे लगता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर। हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर को पी नॉट से डिनोट करेंगे, पी नॉट से हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर को डिनोट करेंगे। अब मैं तुमसे एक सवाल पूछना चाहता हूं कि भाई ये देखो यहां पे लग रहा है एटमॉस्फेरिक प्रेशर और यहां पे है तुम्हारा second point at a depth of H2। यहां पे लग रहा है एटमॉस्फेरिक प्रेशर और यहां पे तुम्हारा पॉइंट है सेकंड वाला जहां पे प्रेशर लग रहा है P2। यहां सरफेस से ये H2 डेप्थ नीचे है तो P2 पे प्रेशर कितना होगा बेटा? क्या P2 निकाल पाओगे तुम लोग? यहां पे प्रेशर लग रहा है एटमॉस्फेरिक वाला, H2 डेप्थ नीचे आए तो यहां पे प्रेशर लग रहा है P2, तो P2 will be given by, पता नहीं सर भूल गए हम लोग, तो भूल गए क्या? अरे ऐसा करते थे क्या तुम लोग? P2 माइनस का P1 is equals to rho G H, पता नहीं सर किया था कि नहीं किया था। अरे अभी तो किया था थोड़ी देर पहले यार, ऐसा मत करो। जब फ्लूइड रेस्ट पे था, जब फ्लूइड रेस्ट पे था, एक पॉइंट ऊपर एक पॉइंट नीचे, नीचे वाले की डेप्थ ज्यादा थी तो सर उस पे प्रेशर ज्यादा था, यही तो है वो कहानी। इस बार ये पॉइंट क्या है, सरफेस पे है, सरफेस पे लगता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर। तो बेटा जी P2 माइनस का P naught equals to rho g, बेटा कितनी हाइट पे, H2 पे, so P2 given by P naught plus का रो जी H2, खत्म कहानी। तो लो भाई P2 का वैल्यू मैंने एक और निकाल दिया, P2 का एक और वैल्यू मैंने निकाल दिया which is given by P naught plus rho g H2। Similarly मैं P1 के लिए भी निकाल लूं साहब, यहां पे लगेगा atmospheric pressure and the atmospheric pressure is P naught, यहां पे भी लगेगा atmospheric pressure which is given by P naught. तो साहब P1 पे प्रेशर होगा P naught plus rho g H1, लिख दो यहां पे। Similarly P1 is equals to P naught plus का रो जी H1। देखो जरा क्या ये बात सही है साहब, यहां पे प्रेशर P1 था, यहां पे प्रेशर P2 था, यहां पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर, यहां पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर। सरफेस पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर ही बनाना क्योंकि वो एटमॉस्फेयर के साथ आ जाता है आगे फर्दर कांटेक्ट में, तो वहां से एटमॉस्फेयर अपना एक अलग प्रेशर लगा रहा है इस पे, सरफेस पे। तो अगर आप सरफेस पे देखोगे then you will get the atmospheric pressure. जैसे तुम डेप्थ पे आए, H1 डेप्थ पे आए तो प्रेशर मिला P1, H2 डेप्थ पे आए तो प्रेशर मिला P2, and P2 is P naught plus का rho g H2 and P1 is P naught plus का रो जी H1। बेटा जी पहले ही आप P1 माइनस P2 कर चुके हो क्योंकि ये एक्सेलरेट कर रहा है, क्योंकि बेटा ये एक्सेलरेट कर रहा था A से, तो आप पहले ही P1 माइनस P2 कर चुके हो। अब यहां पे एक बार P1 माइनस P2 करके देख लीजिए क्या बनता है। यहां से बेटा हम P1 माइनस P2 करें तो रो जी H1 माइनस का रो जी H2। देखो भाई क्या है ना कि P नॉट से P नॉट तो खत्म हो गया। नहीं मानते हो ना मेरी बात तुम लोग, नहीं मानोगे ना, चलो देख लो। P2 माइनस का, सॉरी P1 माइनस का P2, P नॉट प्लस का rho g H1 minus P naught minus का rho g H2। P naught से P नॉट खत्म, सो P1 माइनस का P2 is equals to rho g, यहां पे बनेगा H1 माइनस का H2। लो भाई सेकंड इक्वेशन भी मिल गई।
ठीक है, अब दोनों इक्वेशंस को कंपेयर किया जाए आपस में, दोनों इक्वेशंस को कंपेयर किया जाए, comparing 1 and 2, comparing 1 and 2, तो क्या मिलेगा साहब? 1 और 2 को कंपेयर करने से रो जी एल ए या फिर rho g H one minus H two equals to rho A L. Rho g H one minus H two equals to rho A L. Rho से रो खत्म हो जाएगा, एच वन माइनस का H two divided by L should be equals to A upon G. H one minus H two upon L should be equals to A upon G. साहब tan theta H one minus H two by L था, ये बराबर हो जाएगा tan थीटा के, तो यहां पे एक्सेलरेशन आ जाएगा बेटा G tan theta, sorry G tan theta, acceleration कितना आ जाएगा? जी tan थीटा आ जाएगा यहां पे। सही बात है, मजा आ गया, बल्ले बल्ले हो गई। हाँ क्या बोले साहब? <clears throat> सर ये फ्लूइड था, जैसे एक्सेलरेट कराया वो जो लेवल हमें सरफेस का दिखता था वो हॉरिजॉन्टल ना होके इंक्लाइन हो चुका है, तो उसका इंक्लिनेशन थीटा है बेटा। तो तुमसे कभी कोई बोल दे थीटा वगैरह कैलकुलेट करो तो मल्टीपल फॉर्मूलाज तुम्हारे पास अवेलेबल है in order to calculate the theta, तुम कर सकते हो। दूसरी चीज, आपने प्रेशर का डिफरेंस तो निकाल लिया था कि साहब यहां पे प्रेशर P1, यहां पे प्रेशर P2, हॉरिजॉन्टल में अगर मैं प्रेशर का डिफरेंस देखूं it is given by rho L A. Horizontal में अगर प्रेशर का डिफरेंस देखा जाए so it is given by rho L A, लेकिन साहब सरफेस से देखा जाए तो सरफेस पे हमेशा एटमॉस्फेरिक प्रेशर ही लगता है, इस बात का ध्यान रखना, नहीं पता था नोट कर लो, क्योंकि सरफेस का पार्ट इसके आगे एटमॉस्फेयर आता है, एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में है, तो भाई साहब यहां पे अब जो भी प्रेशर लगेगा it is because of the atmosphere, जिसको कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर कहते हैं। यहां पे, यहां पे लग रहे हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर, क्या लगेंगे बेटा? एटमॉस्फेरिक प्रेशर यहां पे लग जाएगा। तो अगर मैं P1 कैलकुलेट करूं तो it is P naught plus का रो जी एच वन, हम कर चुके हैं कुछ समय पहले ही हमने ये काम किए थे। फिर जब हम बात करेंगे P2 की तो it is given by P naught plus का रो जी एच टू, अभी कुछ समय पहले हमने ये काम भी किया था बेटा जी, है ना, ठीक है जी। <clears throat> तो P1 P2 दोनों हमने निकाल लिए, क्योंकि H हाइट नीचे आते हैं तो प्रेशर का वेरिएशन आता है, प्रेशर इंक्रीज हो जाता है। सरफेस पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर, H2 डेप्थ नीचे आए तो प्रेशर हो गया P2, तो P2 को हमने निकाल लिया और P1 को भी निकाल लिया। बेटा जी यहां से P1 माइनस P2 करेंगे तो बनेगा रो जी H1 माइनस H2। ये हमारी इक्वेशन नंबर 1 थी, ये हमारी इक्वेशन नंबर 2 थी, दोनों को कंपेयर करके हमने देखा A equals to G tan theta आ रहा है।
थीटा अगर पता है, थीटा अगर आप जानते हैं बेटा जी, तो आप एक काम कर सकते हो, यहाँ से एक्सेलरेशन ऑफ दिस कंटेनर भी निकाल सकते हो, या अगर आपसे एक्सेलरेशन दे दिया गया है तो थीटा निकाल लोगे। जी तो पता ही होता है हमें यूजुअली कि क्या है जी, है ना। तो ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूला आपके लिए, प्रेशर का वेरिएशन जब यहाँ पे एक्सेलरेटिंग केस में आता है तो पहली चीज तो बेटा आप ये नोट करेंगे प्रेशर का variation when the container is under the constant acceleration. Constant acceleration के केस में प्रेशर का वेरिएशन कितना आ रहा है? क्या इस बार प्रेशर का वेरिएशन जीरो होगा? नहीं सर। क्यों? क्योंकि फ्लूइड रेस्ट पे नहीं है बल्कि एक्सेलरेट कर रहा है, और फ्लूइड अगर एक्सेलरेट कर रहा है तो प्रेशर अलग-अलग होंगे, सेम नहीं होंगे। ठीक है, क्लियर? फिर यहाँ पे आओ, सारी बातें छाप लो जल्दी से, जल्दी से नोट करो यार। डन, पक्का सभी का, बहुत बढ़िया। चलिए भाई <clears throat> अब मैं इसको मिटा देता हूँ और यहाँ से इसको भी मिटा देता हूँ और फिर हम आगे बढ़ेंगे, अगला केस देखेंगे। अगले केस में क्या होगा बेटा कि साहब कंटेनर को एक लिफ्ट में रख दिया जाए, कंटेनर को एक लिफ्ट में रख दिया जाए और ये लिफ्ट अब एक्सेलरेट कर रही है ऊपर की तरफ। ओहो, अच्छा तुम एक बात देख रहे हो क्या कि सर जिस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन है उसी डायरेक्शन में प्रेशर के वेरिएशन को कंसीडर कर रहे हैं हम लोग। हाँ ये तो देखा मैंने, है ना। हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में चल रहे थे तो आपने हॉरिजॉन्टल लेवल पे पॉइंट्स को लिया ताकि आपको चीजें इजीली समझ आ सके। अभी हम वर्टिकल डायरेक्शन में जा रहे हैं तो अभी आप दो पॉइंट्स को मार्क कर सकते हैं इन द वर्टिकल डायरेक्शन और इनको नामकरण दे सकते हैं करण अर्जुन, नहीं वन टू ही ठीक है यार, है ना। तो this is your point one, this is the point two, दिखाई नहीं दे रहा होगा, अब दिखाई दे रहे होंगे। भाई साहब लिफ्ट जा रही है ऊपर, लिफ्ट कहां जा रही है? ऊपर। कितने एक्सेलरेशन से? ए एक्सेलरेशन से। तो यहाँ पे एक क्रॉस सेक्शनल एरिया बना दिया जाए, बना दिया। क्रॉस सेक्शनल एरिया बना दिया जाए, बना दिया। ओहो सर ये तो एक कॉलम बन गया, इसकी हाइट एच बोल दी जाए, बोल दो यार मुझे कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे क्रॉस सेक्शनल एरिया ए, यहाँ पे क्रॉस सेक्शनल एरिया ए। तो चलो भाई कॉलम को अलग से बना लेते हैं। तो कॉलम को जब अलग से बनाया सो साहब this is the point, this is the point. Fluid की वजह से यहाँ पे फोर्स लगेगा F1, फ्लूइड की वजह से यहाँ पे फोर्स लगेगा F2। साहब ये ऊपर जा रहा है with an acceleration of A, इसके अंदर का फ्लूइड है जिसका खुद का वेट होगा।
समझ रहा है विनोद? अच्छा, तो <clears throat> ये F1, ये F2, ये एक्सेलरेट कर रहे हैं ऊपर की तरफ, ये फ्लूइड, भाई फ्लूइड का वेट भी तो होगा, mg is the weight of the fluid. अच्छा mg क्यों बोल रहे हैं हम लोग साहब? उसका mass, m is the mass of the fluid, है ना, जो फ्लूइड उस कॉलम के अंदर है उसका मास। चाहो तो सूडो फोर्स के हिसाब से भी कर सकते हो, बाकी चलो ठीक है, अपनी अपनी इच्छा श्रद्धा है, मैं इस पे कोई रोक टोक नहीं करूंगा। क्या तुम ये बात जानते हो कि जो पॉइंट नीचे है वहां पे प्रेशर ज्यादा लगेगा कि जो पॉइंट ऊपर है वहां पे प्रेशर ज्यादा लगेगा? सर गहराई में जाओगे तभी तो प्रेशर ज्यादा लगेगा, तो भाई जैसे जैसे डेप्थ में जाएंगे तो प्रेशर ज्यादा लगेगा, तो भाई सेकंड वाले पॉइंट पे प्रेशर ज्यादा है। तो चलिए साहब यहां पे F2, चलो इसको हम अलग कलर से लिख देते हैं, गुस्सा कोई नहीं होगा। F2 ऊपर की तरफ लगा, माइनस F1 माइनस का mg is equals to ma। चलिए भाई यहां तक कोई समस्या परेशानी किसी प्रकार की है? F2 माइनस का F1 is equals to mg plus ma। F2 minus का F1 should be is equals to m times of g plus a। F2 minus F1 should be equals to m times of g plus a। बेटा जी F2 को लिखेंगे P2 into A minus F1 को लिखेंगे P1 into A should be equals to m times of g plus A। अच्छा मास ऑफ द फ्लूइड नहीं पता sir, mass of the fluid नहीं पता, पर यह तो जानते हो density equals to mass upon volume, तो mass is equals to density into volume. Density को, ओ सॉरी वॉल्यूम को क्या लिखते हैं बेटा, इसका आपने हाइट h लिया हुआ था और क्रॉस सेक्शनल एरिया A लिया हुआ था, तो it will be density into area into height. ठीक है, तो मास की जगह पे रो ए एच कर देंगे। सो P2 माइनस का P1 into A is equals to mass की जगह rho H A into G plus A. A से A खत्म हो जाएंगे and we are left with P2 minus का P1 equals to rho H G plus A. तो आप देख रहे होंगे जब फ्लूइड रेस्ट पे था तो प्रेशर का जो वेरिएशन आ रहा था वह था रो जी एच। जब फ्लूइड रेस्ट पे था तो प्रेशर का जो वेरिएशन था वो था सिर्फ रो जी एच, लेकिन इस बार ये एक्सेलरेट कर रहा है तो जी अकेला नहीं किसी और को भी लेके आया साथ में।
इस बार ये एक्सेलरेट कर रहा है तो जी अकेला नहीं आया बल्कि किसी को साथ लेके आया, और ये जो साथ में लेके आया वो कौन है? ए। बेटे जी कभी कभार हम जी प्लस ए को जी इफेक्टिव लिख देते हैं ताकि हम थोड़ा सा स्मार्ट दिखे, है ना। होता है ना कभी कभार स्टाइल स्टाइल भी तो मारना है यार। तो यहां पे लिखेंगे rho H into G effective. ये लो भाई स्टाइल मार दिया हम लोगों ने, बता दिया कि हम इंटेलिजेंट स्मार्ट है ना, सब कुछ है, हमें पता ही वो जी इफेक्टिव कहते हैं उसको। चलिए भाई, तो ये कहानी खत्म हो गई इसकी, इसको जल्दी से छाप लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। चलिए भाई <clears throat> ये सारी बातें हो गई नोट, तो आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगला केस देख लेते हैं जिसमें कि अब हम क्या करेंगे, रोटेट करेंगे इसको। तो भाई साहब फिर से क्या हुआ, फ्लूइड को डाला गिलास में या कंटेनर में और कंटेनर को कर दिया रोटेट। अब जैसे कंटेनर को रोटेट करोगे बेटा, एक यहां पे इस प्रकार का शेप बनेगा, वैसे मेनिस्कस भी बोलते हैं इसको, बट वो सारी बातें आगे पढ़ेंगे अभी हम लोग इसको आगे, ठीक है। तो इतना परेशान मत होना इन सब चीजों को लेकर। तो भाई इस प्रकार की कहानी बनने वाली है यहाँ पे। इसको आपने रोटेट किया with certain angular velocity of omega, so now you can see here. तो भाई साहब बोला जाता है कि यहां पे आपको एक जनरल पॉइंट ले लीजिए एक्स, या फिर लेट अस से कुछ भी जो भी अच्छा लगे, वन ही ले लेता हूं, पॉइंट वन सबसे बढ़िया है ना। तो यहां पे एक पॉइंट मार्क किया, पॉइंट नंबर वन, और now my target is to find the pressure at the point number one, ठीक है। इस पॉइंट पे प्रेशर निकालना। अब यहां पे अपना कॉलम वगैरह नहीं बना पाओगे, कॉलम बनाने में समस्या है, तो मैंने क्या किया, यहां से पहले तो देखा सेंटर से इसका हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस एक्स आ रहा है, सरफेस से इसका डिस्टेंस मेरे पास वाई आ रहा है। सेंटर वाली जो लाइन है बेटा, वहां से इस पॉइंट का जो डिस्टेंस था वो एक्स हो गया, सरफेस से इसका डिस्टेंस वाई हो गया, और यहां पे अगर एक टेंजेंट बना दूं तो it is making an angle of theta here, तो इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करके बना देता हूं, तो ये कुछ इस प्रकार से बनेगा बेटा। सो ये रहा मेरा वो पॉइंट नंबर वन, ये डिस्टेंस y थी, ये डिस्टेंस x थी, दिस इज द लाइन जिसके अबाउट ये रोटेट कर रहा था, ठीक है। इसका मेनिस्कस कुछ इस प्रकार से बन रहा था, जो कि मैं बना देता हूं यहां पे ऐसा। तो मैंने बेसिकली वहां पे एक टेंजेंट बना दिया था, देखा आपने, ये कर्व वाली लाइन जा रही, कर्व वाली लाइन, टेंजेंट बनाया। देन आई फाउंड कि ये जो टेंजेंट यहां पे बन रहा है साहब, ये कितना बन जाएगा, theta. So you know better, tan theta जो हो जाएगा it is your y upon x, ठीक है, पता है ये बात। और यही इसका स्लोप हो जाएगा बेटा, यही इसका क्या हो जाएगा, स्लोप भी हो जाएगा, तो dy by dx is also again tan theta, है ना, क्योंकि छोटे लेवल पे बात करेंगे तो slope is tan theta which is your dy by dx, है ना। तो चलिए भाई <clears throat> मैं इसको सिंप्लीफाई करके यहां लिख देता हूं कि इसका जो स्लोप है it is given by tan theta which is equal to dy by dx। चलो अब आते हैं मेन कहानी पे। तो मैं यहां पे कंटेनर को थोड़ा बड़े लेवल पे बना दूं, तो मैं क्या करता हूं कि साहब अगर आप इसको गौर फरमा के देखो तो कुछ इस प्रकार से दिखेगी कहानी।
इस पार्ट में बेटा पूरा फ्लूइड फील्ड था, इस पार्ट में पूरा फ्लूइड फील्ड था, ठीक है। और जब आपने इस कटोरे को घुमाया तो ये कुछ इस प्रकार से यहां पे शेप बनेगा। जैसे आपने इसको रोटेट किया तो ये दिख रहा है आपको ऐसा शेप बनता हुआ यहां पे, बिल्कुल दिख रहा है साहब। तो यहां पे मैंने बोला था कि इस पॉइंट पे मुझे क्या करना था, प्रेशर फाइंड करना। तो मैंने बोला ये वाली डिस्टेंस जो हो जाएगी इट इज ऑफ एक्स, यहां से वाली डिस्टेंस हो जाएगी वाई की, ठीक है। और यहां पे एक स्लोप बनाया था हमने, इट गिव्स यू थीटा। बेटा इस पॉइंट वन पे पहला वाला जो पॉइंट था इस पे क्या क्या फोर्स लग रहे थे? एक तो नीचे की तरफ लग रहा था mg, इस पे कौन कौन से फोर्सेस लग रहे थे? तो सब एक तो नीचे की तरफ फोर्स लग रहा था mg वाला, उसके अलावा और इसके अलावा और जो फोर्सेस यहां पे लग रहे थे वो था बाहर की तरफ लगने वाला सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। हम्म, ये x था, ये y था, ये पॉइंट वन था, mg इधर और एक फोर्स इधर, m ओमेगा स्क्वायर r। सही बात है बेटा, where r is actually the radius है ना, ये वाला पार्टिकल जो है ये भी सर्कल में घूमेगा तो इसका जो ये रेडियस है ना वो r हो जाएगा, जिसको कि हम बेसिकली यहां पे कितना बोल रहे हैं, x। कितना हो जाएगा बेटा, x। कितना हो जाएगा, x, m omega square x। ये एंगल थीटा है तो बताओ जरा <clears throat> यहां से इन दोनों का रिजल्टेंट इस प्रकार से आएगा। If this angle is theta बेटा तो ये एंगल भी थीटा होता है। कैसे सर? देखो <clears throat> ये एंगल थीटा, ये 90 माइनस थीटा, ये एंगल थीटा, ये 90 माइनस थीटा, ठीक है, ये 90 माइनस थीटा। और इसके लिए हम डिफाइन करते हैं इस वाले ट्रायंगल के लिए, इसको ऐसे डिफाइन करना पड़ेगा। रुको एक मिनट, मैं डिफाइन कर देता हूं। हम्म, ठीक है, अगले पेज पे बनाता हूं, बनाता हूं, रुको। क्या होता है ना, जगह चाहिए होती है भाई, और कुछ नहीं, सिर्फ जगह की बात है। सिर्फ जगह अगर प्रॉपरली मिल जाए डायग्राम बनाने के लिए तो कहानी सेट हो जाती है फिर।
ठीक है, इसको इस टाइप से देखना भी। एक मिनट रुक जाओ बस। <coughs> ये x ये y है ना, मुझे निकालना है कि यहां पे रिजल्टेंट बनेगा तो उसके बीच में एंगल कितना आएगा बेटा। हम्म, ठीक है साहब, ये एंगल थीटा है, ये एंगल थीटा है, तो मैंने देख लिया कि ठीक है, समझ गया मैं, ये भी एंगल थीटा ही आएगा यहां पे। अच्छा, ये एंगल थीटा है तो कुछ एंगल डिफाइन कहां से करने वाला है, ये भी थीटा, ये थीटा, तो ये थीटा, ये थीटा, ये 90, ये 90 माइनस का थीटा। हम्म, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल की कहानी लगानी पड़ेगी यार कुछ इसमें, हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल की कहानी लगानी पड़ेगी कुछ इसमें ना। ये एंगल थीटा, ये 90 माइनस का थीटा, तो ये भी थीटा। चलो बढ़िया हो गया, घूम फिर के हम लोग आ गए फाइनली। जरा गौर फरमाइएगा सभी लोग, ये सब चीजों की जरूरत नहीं थी अपने को, ठीक है। हाँ मैं बता देता हूं अब कैसे आया, मैं बता देता हूं अभी कैसे आया सब कुछ, ये सब करने की जरूरत नहीं थी अपने को, इन सब की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। हाँ जी बेटा, तो ध्यान से सुनिएगा सभी लोग। आपने क्या बोला कि यार यहां पे एक टेंजेंट बनाया था, ये एंगल थीटा हो गया। मैंने बोला क्या एक काम करो यार, ऐसी एक पैरेलल लाइन अगर यहां खींच दी जाए तो ये पैरेलल लाइन यहां खींच दी बेटा जी, अगर ये एंगल थीटा है तो ये एंगल कितना हो जाएगा थीटा। बेटा ये कितना 90, ये थीटा 90 माइनस थीटा, बेटा ये कितना 90, ये 90 माइनस थीटा, तो ये कितना हो जाएगा थीटा। तो ये यहां पे F net is given by, यहां पे क्या आएगा, दोनों का रिजल्टेंट आ जाएगा। अरे यहां पे क्या आएगा भाई, दोनों का रिजल्टेंट ही तो आएगा, नहीं आएगा क्या? कैसी बातें कर रहे हो तुम लोग। ये m ओमेगा स्क्वायर, अगर मैं वेक्टर शिफ्टिंग कर दूं तो m ओमेगा स्क्वायर x को यहां पे लिखा जा सकता है, और mg को यहां लिखा जा सकता है। तो यहां से बेटा tan theta can be written as perpendicular upon base. Perpendicular यहां पे m ओमेगा स्क्वायर x है और बेस में हो जाएगा mg। समझे बात को? यहां पे ये x था, ये y था और ये थीटा था। तो बेटा जी tan थीटा को dy by dx लिखा जा रहा था, आप लोगों ने यही लिखा था dy by dx करके स्लोप बनता है कि साहब इसका। अरे ये जो कर्व है इसका स्लोप बनाया था ना आपने, that is given by tan theta. सीधी सीधी सी लाइन जोड़ी थी ना वहां पे, यहां नहीं बन पाई। यहां देखो ना, यहां देखो ना, ये क्या है बेटा, स्लोप ही तो है किसका, ये जो कर्व यहां पे बन रहा था इसका, and the slope is dy by dx. यहां पे जो कर्व बन रहा है उसका स्लोप ही तो है ये थीटा। ये जो कर्व बन रहा था इसका स्लोप है ये theta, it is given by dy by dx. Secondly मैंने थीटा निकाला, थीटा कम्स आउट भी यहां पे m से m खत्म हो जाएगा और tan थीटा जो बनेगा बेटा वो कितना बनेगा, m ओमेगा स्क्वायर x। कितना बन जाएगा, m ओमेगा स्क्वायर x। <clears throat> ठीक है, ठीक है। अच्छा भाई tan थीटा तो dy by dx होता है, तो dy by dx should be equals to m omega square x. So dy is equals to m omega square x dx. दोनों तरफ इंटीग्रेट किया जाए। लिमिट्स क्या लगाएंगे बेटा जी, लिमिट्स क्या लगाएंगे सर? ये रहा पॉइंट, अगर ये पॉइंट यहां होता तो x का वैल्यू होता जीरो। अगर ये पॉइंट यहां पे आ जाए, है ना, जैसे कि अगर हम बात कर रहे हैं, क्योंकि हम क्या बात कर रहे हैं, इस पॉइंट की बात कर रहे हैं, ये पॉइंट अगर यहां आएगा तो x जीरो हो जाएगा और बाहर जाएगा तो x की वैल्यू r हो जाएगी, यानी कि यहां पे आते आते x का वैल्यू जो होगा वो कितना हो जाएगा, r। समझ लो बेटा, ये पॉइंट अगर यहां पे है तो जीरो हो जाएगा, जैसे वो यहां पहुंचेगा तो x की वैल्यू r हो जाएगी, तो जीरो से लेके r तक की कहानी लिमिट्स में लगेगी। So integration of dy is equals to integration of m omega square x dx, limit will be zero से लेके r तक। ठीक है। अच्छा y में क्या वेरिएशन आएगा सर? ये y है, जब यहां पे पहुंचेंगे तो ये मिलता है मिनिमम हाइट, h मिनिमम। Y जो है यहां पे आएंगे तो मिलेगा h मिनिमम, ये y यहां पे आया जीरो, यहां पे जाएगा तो इसकी कोई पर्टिकुलर हाइट हो जाएगी। Y जो है, अच्छा h मिनिमम तो नीचे से आ रही है डिस्टेंस है ना, हम्म, h minimum will be from the bottom, ये x। लिमिट्स ऐसे लगा सकते हो, यहां पे आएगा तो साहब ये y का वैल्यू x जीरो हो रहा था तो यहां पे y जीरो हो जाएगा, यहां जाएंगे तो y का वैल्यू इस हाइट के बराबर हो जाएगा। ये हाइट हो सकती है कुछ भी हो, मुझे नहीं पता कितनी होगी, कुछ भी हो सकती है। ठीक है, so this y will be something, जो भी वैल्यू होगी इसकी, है ना। अच्छा <clears throat> एक बात बताओ, यहां पे ये वाला जो पार्ट है, this is the minimum height, of the water level and यहां से लेके यहां तक it comes out with the maximum height of the water level H max. तो ये जो डिस्टेंस आएगा इसको जो मैंने नाम दिया H, it is your basically H max minus H minimum. ठीक है, तो चलो भाई यहां पे सॉल्व करते हैं। तो यहां पे तो बन जाएगा y should be equals to, y should be equals to, uh, <clears throat> वैसे इसकी लिमिट्स अगर आप लगाना चाहो तो जीरो से लेके h तक की लगा सकते हो, जीरो से लेके h मैक्स या फिर सिर्फ h तक लगा देना। M omega square x square by two, limit लगेगी जीरो से लेके capital R, where R is the radius of that container, R is the radius of this container. बेटा ये जिसका कंटेनर का रेडियस है वो कितना हो जाएगा, कैपिटल आर, ठीक है। तो h should be is equals to m omega square r square by two. क्या फायदा हुआ ये निकालने का सर, है क्या फायदा हुआ ये निकालने का? फायदा क्या हुआ वो मैं बता देता हूं। अभी आप यहां पे हो बेटा, तो कितना नीचे आओगे सर, रो जी वाई नीचे। यहां पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा है बेटा, अभी आप कहां हो, यहां पे, यहां पे प्रेशर लगेगा एटमॉस्फेरिक वाला, यहां पे प्रेशर लगेगा P1 वाला, and the P1 can be written as, P1 can be written as P naught plus का रो जी वाई। यहां पे आओगे तो प्रेशर नहीं लगेगा, यहां पे आओगे तो पी नॉट के बराबर होगा, यहां चले जाओगे तो pressure P naught rho g H के बराबर हो जाएगा, है ना। तो बेटा प्रेशर की बात कर रहे थे तो प्रेशर इज गिवन बाय, क्योंकि देखो ये मेनिस्कस कुछ इस प्रकार से फॉर्म हो रहा था, इसका, इसके अंदर पूरा फ्लूइड था। हाँ मैं दोबारा समझा दूंगा, मुझे पता है ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग सा हो गया, इसको मैं दोबारा से समझाऊंगा, चिंता बिल्कुल भी मत करना। ये वाई डिस्टेंस पे था, ये एक्स डिस्टेंस पे था। यहां पे प्रेशर लगता है एटमॉस्फेरिक वाला, यहां पे प्रेशर जो लगेगा it is given by P naught plus का रो जी वाई, ठीक है, ठीक है। अलग अलग पॉइंट्स पे प्रेशर वेरी करेगा बेटे, यहां पे अलग अलग पॉइंट्स पे प्रेशर वेरी करेगा। अगर यहां पे देखूं तो यहां पे प्रेशर लगता है सिर्फ पी नॉट, अगर मैं थोड़ा सा आगे बढ़ के यहां पे प्रेशर निकालूं तो यहां पे प्रेशर लगेगा P dash equals to P naught plus का रो जी एच। अब एच कितना है वो तुम निकाल चुके हो, एच कितना आया तो एच हमने निकाल लिया, कहां, यहां नहीं यहां पे।
वैसे तो तुमने y भी निकाल लिया था, वैसे तो तुमने y भी निकाल लिया था, y equals to m omega square x square by two. भाई अगर y और यहां पे हम देखें तो लिमिट प्लस का c लगेगा तो c तो जीरो हो जाएगा ना बेटा, क्या बात कर रहे हो, c तो जीरो हो जाएगा। तो ऐसे तो y का वैल्यू हम निकाल चुके हैं। चलो अब मैं फिर से बता देता हूं इसको एक बार। हुआ यूं कि भाई आपने पानी को लिया कंटेनर के अंदर, आपने पानी को लिया कंटेनर के अंदर, कंटेनर को ऐसे गोल गोल घुमाया, जैसे आपने कंटेनर को घुमाया आपने देखा साहब यहां पे एक ऐसा मेनिस्कस सा फॉर्म हो रहा है, दिख रहा है ये सभी को यहां पे, यहां पे एक ऐसा मेनिस्कस सा फॉर्म हुआ, ये वाला पार्ट, और ऊपर बनते हैं गोले गोले। यार ये एच मैक्स वगैरह लिखने की कोई जरूरत नहीं थी, ठीक है। ऊपर बनते हैं यहां पे ऐसे पूरा लिक्विड फॉर्म, ठीक है। पानी कितने से पार्ट में होता है? सिर्फ इतने से पार्ट में, जो डॉटेड वाला पार्ट है सिर्फ इतने से पार्ट में लिक्विड होगा, बाकी वो पूरा क्या हो जाता है बेटा, खाली। ऐसे करके कहानी बनी, ठीक है। अब क्या हुआ, आपने एक जनरल पॉइंट ले लिया, आपने बोला साहब हम क्या करते हैं, किसी एक स्पेसिफिक पॉइंट को पकड़ लेते हैं और उसी पे चर्चा करते हैं। तो वो जो स्पेसिफिक पॉइंट था, यहां से आपने इधर ये लिया वो पॉइंट, यहां से ऊपर डिस्टेंस थी y, यहां से डिस्टेंस था x। फिर y और x में रिलेशन निकालना था, तो बेसिकली आपने y और x में रिलेशन निकाला। कैसे निकाला वो रिलेशन, ये सब हटा दो यार, किसी काम का नहीं था। आपने y और x में रिलेशन निकाला by using this formula completely. आपने बोला ये x है, ये y है, भाई यहां पे इनका एक स्लोप बना दिया, स्लोप बनाया, थीटा मिला, tan थीटा को dy by dx लिखा, ये m omega square centrifugal force बाहर की तरफ, ग्रेविटी नीचे की तरफ, बेटा जी यहां पे tan थीटा को परपेंडिकुलर अपॉन बेस लिख दिया, ठीक है। <clears throat> अब अरे ऐसा समझ लो ना यार, यहां पे कॉलम बना के समझ लो, अगर ऐसा समझ नहीं आता तो यहां पे कॉलम बना लो, अब तो समझ आता है। अगर तुम्हें ऐसे कहानी समझ नहीं आती, तुम सोचते होंगे सर एमजी में वेट किसका लिखेंगे, तो बेटा यहां पे कॉलम बना लो तो वेट भी मिल जाएगा आपको। आपने कॉलम बनाया, एम क्या है, अरे ये जो फ्लूइड इसके अंदर होगा उसका वेट है ये, तो mg वाला फोर्स नीचे, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इस पॉइंट पे इधर लगेगा, एंड यहां पे थीटा बनता है तो tan थीटा को लिखते हैं बेटा m omega square x divide by mg, m से m खत्म, tan थीटा ही आ गया। Dy by dx, dy by dx equals to m omega square x। वैसे m की इतनी चिंता मत करो, खत्म खत्म हो जाती है वो। So dy comes out be m omega square x dx। बेटा इंटीग्रेशन किया, इसका इंटीग्रेशन करूंगा तो ये बनेगा बेटा y equals to m omega square x square by two plus का c। और जब बेटा जी y x equals to zero होगा जब x इक्वल्स टू जीरो होगा तो y भी जीरो होगा और उस केस में c जीरो हो जाएगा। तो y और x में ये रिलेशन आती है, y और x में ये रिलेशन आ जाता है मेरे पास। अब उसके बाद अगर आप चाहो तो लिमिट्स लगा सकते हो, बोलना साहब इस पॉइंट पे x जीरो था, y जीरो था। आप जैसे यहां पे पहुंचोगे यहां पे x बराबर हो जाएगा r के और y बराबर हो जाएगा इस हाइट के, h के। तो h का भी रिलेशन आ जाता है। एक्सट्रीम पॉइंट पे अगर पूछेगा तो बता दोगे, बीच में किसी पॉइंट पे अगर वो पूछता है तो हम भी तब भी बता देंगे। बीच वाले पॉइंट पे अगर पूछेगा तो y और x में रिलेशन ये है, एक्सट्रीम पॉइंट पे पूछेंगे तो x बराबर r हो जाएगा बेटा यहां पे और y बराबर h हो जाएगा। ठीक है, ठीक है साहब। अब पॉइंट ये आता है कि मुझे तो इधर प्रेशर निकालना था साहब, ऊपर कौन सा प्रेशर लग रहा है साहब? यहां पे इसके बाहर खाली है, ये पूरा पार्ट अब किसमें आ रहा है बेटा? एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में आ रहा है। ये पूरा पार्ट किसमें आ रहा है अभी? एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में आ रहा है। तो यहां पे जो प्रेशर लगता है it is actually the atmospheric pressure. उससे इतना वाई डिस्टेंस नीचे, कितना डिस्टेंस नीचे है बेटा? वाई डिस्टेंस नीचे है। उससे वाई डिस्टेंस नीचे आओगे तो the pressure is given by, the pressure is given by बेटा कितना, देखो जरा, P naught plus rho g Y. और अगर यहां की बात करें तो साहब यहां पे प्रेशर लगेगा एटमॉस्फेरिक वाला, ये एच डिस्टेंस नीचे आए हैं तो यहां पे आप प्रेशर लिखोगे पी नॉट प्लस का रो जी एच। यहां पे आओ बेटा, वाई जीरो हो गया, वाई को कर दिया जीरो तो प्रेशर हो गया पी नॉट सिर्फ। तो देख रहे हो हर पॉइंट पे प्रेशर यहां पे वेरी कर रहा है, ठीक है। तो मैंने यहां के लिए पूछा, मैंने बोला भाई एक जनरल वाला बता दो मुझे, तो जनरल वाला ये रहा, y का और x का रिलेशन पता है बेटा, तो लिख दीजिए P equals to P naught plus का रो जी ओमेगा स्क्वायर, देखो ना रो जी, <clears throat> हाँ अरे यार m से तो m खत्म हो गया था ना, m से m खत्म हो गया था ना, m को क्यों चला रखा हमने फालतू में, हाँ m तो खत्म, बर्बाद हो गया था, m, m बर्बाद हो गया है साहब। So it comes out be rho g omega square x square by 2, ठीक है, omega square x square by 2, this is the right answer. तो प्रेशर वो पूछता है बेटा, तो रोटेशन की वजह से प्रेशर में ये वेरिएशन आता है। अच्छा इसके लिए लिखोगे तो क्या लिखोगे, P naught plus rho g omega square R square by 2, अलग अलग पॉइंट्स पे अलग अलग प्रेशर आ जाएगा, है ना, ठीक है, ठीक है। बॉटम से अगर हम बात करें, क्योंकि देखो क्या हो रहा था पहले वाले केस में, बॉटम से लिक्विड का जो सरफेस था उसकी हाइट फिक्स थी, वो हम लेते थे लेट से ये एच, कैपिटल एच। पहले क्या होता था बेटा, लिक्विड जिस हाइट तक भरा हुआ है वो फिक्स होता था, समझना बात को। तो आपके लिए वो वैल्यू जो होती थी एच वो फिक्स थी, लेकिन इस बार आप देख रहे हो लिक्विड जहां तक फिल है वो हाइट वेरी कर रहा है। तो यहां पे ये होती है बेटा मिनिमम हाइट और ये होती है बेटा यहां पे इसकी मैक्सिमम हाइट।
ठीक है, पहले जब फ्लूइड रेस्ट पे था, पहले जब फ्लूइड रेस्ट पे था तो बेटा इसकी हाइट फिक्स्ड होती थी। जब फ्लूइड रेस्ट पे था तो हाइट जो थी इसकी वो क्या थी बेटा, फिक्स्ड थी, एच। लेकिन जैसे आप इसको रोटेट करने लगे, अब यहाँ पे फ्लूइड का जो लेवल है वो अलग-अलग पॉइंट्स पे अलग-अलग है, जिसकी वजह से फ्रॉम द बॉटम अगर हम हाइट निकालें तो यहाँ पे मिनिमम हाइट मिलती है, यहाँ पे मैक्सिमम हाइट मिलती है। और बेटा जी स्मॉल एच जो होता है वो होता है एच मैक्सिमम माइनस का एच मिनिमम। स्मॉल एच की जगह आप लिख सकते हो omega square R square by two, ठीक है। स्मॉल एच की जगह लिखेंगे omega square R square by two should be equals to H max minus का एच मिनिमम। चलिए भाई, उम्मीद करता हूं ये बातें आपको समझ आ रही होगी, ठीक है। <clears throat> बहुत गलतियाँ कर दी यार मैंने, बहुत ही ज्यादा गलती कर दी। हम्म, अब ठीक है, अब ठीक है, चलो भाई फाइनली, ठीक है, हाँ पूरी मेहनत करने के बाद finally we got the answer. तो उसको छाप लीजिए जल्दी से। ये वेरिएशन ऑफ प्रेशर है बेटा in the fluid under the constant acceleration, जिसमें कि यहाँ पे रोटेटिंग फ्लूइड आ गया। तो रोटेटिंग में एंगुलर वेलोसिटी पता होती है, तो हमने उसी के बेसिस पे सारी कहानी डिफाइन करी है। एम ओमेगा स्क्वायर लिखने का जो मकसद था, ओहो, एम ओमेगा स्क्वायर लिखने का जो मकसद था वो यही था कि हम सेंट्रीफ्यूगल, क्योंकि रोटेशन हो रहा है बेटा, तो ये जो है बाहर की तरफ सेंट्रीफ्यूगल फोर्स एक्सपीरियंस करेगा, तो एम जी नीचे की तरफ, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बाहर की तरफ, तो हमने डिफाइन कर दिया इसको। फिर हम यहाँ पे आ गए भाई omega square, M omega square divide by M से एम एम करेगा, ठीक है। सब में अपॉन जी लगा दिया मैंने, सब में अपॉन जी लगा दिया, तो बहुत बढ़िया। यहाँ पे भी अपॉन जी लगा दिया, यहाँ पे भी अपॉन जी लगा दिया, ठीक है। फिर हम आगे बढ़े, यहाँ पे आए, यहाँ पे देखो बेटा जी, तो यहाँ पे भी वही कहानी चली, अपॉन में जी लगाने से ये जी से जी खचा खच हो जाएगा, ये जी से जी खचा खच हो जाएगा, and you are left with half rho omega square x square, half rho omega square R square, है ना। तो जो भी आपको कंडीशन देगा उस हिसाब से आप चीजों को डिफाइन करके इसके आंसर्स को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो एक काम करो, ये सब बना लिया था डायग्राम वगैरह तुम लोगों ने, डायग्राम वगैरह बना लिए थे सभी ने, हो गया था।
ठीक है, यहां पे आओ, ये सारी बातें बिल्कुल। <clears throat> चलिए भाई, किया नोट सभी ने, समझते हो ये सारी बातें, बहुत बढ़िया। तो इस सबको मिटा देते हैं। Now let's move on to the next topic, Pascal's law. भाई पास्कल्स लॉ की कहानी बड़ी सॉर्टेड है यार, बहुत सिंपल सी बातें बोलते हैं। बोलते हैं भाई हमारे पास एक फ्लूइड है, आइडियल फ्लूइड की बात करते हैं। आइडियल फ्लूइड के लिए कुछ प्रॉपर्टीज होती है, जैसे कि इनकम्प्रेसिबल होगा भैया वो फ्लूइड, है ना। तो हमारे पास जो फ्लूइड है वो इनकम्प्रेसिबल है। अब इस फ्लूइड में उन्होंने बोला कि साहब अगर मैं इसको यहां से कंप्रेस कर देता हूं, यहां से प्रेशर लगाता हूं, तो वो जो प्रेशर मैंने यहां से लगाया, जो मैं प्रेशर यहां पे एग्जीक्यूट कर रहा हूं, वो यहां से इस फ्लूइड के थ्रू ट्रांसमिट होता है और ट्रांसमिट होके दूसरी साइड यहां पे वो अप्लाई हो जाता है। इतनी सी बात पास्कल अंकल ने समझी और बोली। तो उन्होंने बोला कि भाई जो प्रेशर आप यहां लगा रहे हो वही प्रेशर वहां मिलेगा। तो यहां पे अगर प्रेशर आपने P1 लगाया और यहां पे प्रेशर अगर आपको P2 मिला तो वो P1 P2 दोनों बराबर हो जाएंगे। जिसके तहत अगर मैं बात करूं pressure equals to force upon area होता है, तो F1 by A1 should be equals to F2 by A2 होता है। खत्म बात, यही है पास्कल्स लॉ। हाँ जी बेटा जी, बस इतनी सी बात है, पास्कल अंकल ने समझी और हमें समझा दी। और इसको समझ के हम इतने समझदार हो गए कि आज के डेट में बहुत सारी एप्लीकेशंस पास्कल्स लॉ पे आप देखने को मिल जाती है, जैसे कि हाइड्रोलिक ब्रिज, हाइड्रोलिक रैम, है ना, फिर वो तुम्हारे वो जेसीबी, जेसीबी मशीन होती है ना, अरे वो कंस्ट्रक्शन में काम आती है, उसमें भी हाइड्रोलिक्स का फुल यूज हो रहा है, ठीक है। तो <clears throat> तुमने देखा होगा जहां पे वर्कशॉप्स होती है वहां पे गाड़ी को ऊपर उठा देते हैं, एक प्लेटफॉर्म पे खड़ी करके गाड़ी को ऊपर उठाते हैं, इवन उनमें भी हाइड्रोलिक्स का काम हो रहा है। तो बेसिकली ये वाला एप्लीकेशन हमारे इसलिए काम आता है कि हम बहुत कम फोर्स लगा के, हम बहुत कम फोर्स लगा के बहुत हैवी ऑब्जेक्ट्स को यहां पे लिफ्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका एप्लीकेशन यही है कि कम फोर्स लगा के हम हैवी ऑब्जेक्ट्स को भी उठा सकते हैं, जो हमारे लिए बहुत डिफिकल्ट था, बट इसको आसान बनाया हमारे लिए पास्कल्स लॉ ने, ठीक है। तो चलिए भाई पास्कल्स लॉ के बारे में भी चर्चा करेंगे थोड़ी सी, तो लिखने वाली बातें होगी तो एक बार देख लीजिएगा सभी लोग। Pascal's law stated in the following way, a liquid exerts the equal pressure in all direction. ये वाली बात पास्कल अंकल ने समझी और कहा कि कोई भी लिक्विड जो होगा बेटा वो एग्जीक्यूट करेगा equal pressure in all the directions. If the pressure in an enclosed fluid is changed at a particular point, बेटा किसी भी एनक्लोज्ड, देखो क्या लिया हम लोगों ने, एनक्लोज्ड फ्लूइड है, मतलब सारे तरफ से पैक्ड है वो, है ना, कहीं से लीक होने की संभावनाएं नहीं है उसमें। तो अगर इस एनक्लोज्ड फ्लूइड में किसी जगह पे प्रेशर का वेरिएशन कर दूं, है ना, जैसे कि मैंने वहां पे क्या किया, प्रेशर लगा दिया, पहले प्रेशर जीरो था, बाद में हमने प्रेशर पी लगा दिया, तो प्रेशर में चेंज हुआ।
तो अगर मैं किसी एनक्लोज्ड फ्लूइड के अंदर प्रेशर में चेंज करता हूं किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे, तो द चेंज इज ट्रांसमिटेड. तो ये जो प्रेशर का चेंज है बेटा वो ट्रांसमिट होता है टू एवरी पॉइंट। ये जो प्रेशर का चेंज है ये ट्रांसमिट होता है to every point of the fluid and to the walls of the container. ये क्या करते हैं बेटा, ट्रांसमिट करते हैं to every point of the fluid and to the walls of the container without being diminished in magnitude. हाँ, तो आपने किसी भी एनक्लोज्ड फ्लूइड के अंदर किसी भी पॉइंट पे अगर प्रेशर में चेंज कर दिया तो ये जो प्रेशर का चेंज है it will transmit through the fluid, और यही प्रेशर का चेंज कहीं और जाके भी लगेगा without being diminished in the magnitude. समझे बात को? ये बात पास्कल अंकल ने समझी, पास्कल अंकल ने समझ के हमको समझाई, हम समझे और हमने इस पे बहुत सारी चीजें बना दी जो हमारे आज डे टू डे लाइफ में काम आती है। ठीक है, तो पास्कल्स लॉ की परिभाषा है, स्टेटमेंट है पास्कल्स लॉ का, तो तुम चाहो तो इसको लिख सकते हो, लिखो जल्दी से। हो गया? अच्छा, फिर हम आगे बढ़े तो यहां पे पास्कल लॉ के एप्लीकेशंस आप देख सकते हो, hydraulic jack, hydraulic lift, hydraulic press, hydraulic brakes, ये सब पास्कल्स लॉ पे काम कर रहे हैं। तो ये जितनी भी चीजें आप अपने रोजमर्रा की जिंदगी में देख रहे हैं वो सारी चीजें किस पे काम कर रही है बेटा? पास्कल्स लॉ पे काम कर रही है। हाइड्रोलिक लिफ्ट की अगर मैं बात करूं तो आप देख रहे हो यहां पे कम फोर्स लगाने से आप किसी भी हैवी ऑब्जेक्ट को क्या कर सकते हो बेटा, उठा सकते हो। कम फोर्स लगाने से किसी भी हैवी ऑब्जेक्ट को उठा सकते हो। तो यहां पे मान लीजिए ये 100 किलो का डब्बा है, कोई 100 केजी का बॉक्स है, है ना? तो भाई 100 केजी के बॉक्स को उठाने के लिए आपको कितना फोर्स लगाना चाहिए? ऐसे तो सर मान लीजिए यहां पे 100 केजी का बॉक्स है, अगर मैं इस 100 केजी के बॉक्स को उठाना चाहता हूं तो मुझे इसके वेट के जितना फोर्स तो लगाना पड़ेगा मिनिमम। तो इसके उठाने के लिए मिनिमम इसके वेट के जितना फोर्स तो लगाना पड़ेगा। और साहब इसका वेट कितना, 1000 जी, बोले तो 1000 न्यूटन। हे भगवान, इतना ज्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा इस डब्बे को उठाने के लिए। हाँ, लेकिन यही काम अगर मैं हाइड्रोलिक लिफ्ट से करता हूं तो हो सकता है इस 100 केजी के बॉक्स को उठाने के लिए मुझे यहां पे मात्र मात्र 10 न्यूटन का ही फोर्स लगाना पड़े। जस्ट कहने वाली बात है, समझ जाओ तुम लोग।
सिर्फ मैं यहां से 10 न्यूटन का फोर्स लगाऊंगा, वहां पे 100 केजी का बॉक्स उठ जाएगा। अगर मुझे ऐसे उठाना होता तो कम से कम मुझे कितना फोर्स लगाना पड़ेगा, 1000 न्यूटन का। 100 केजी के बॉक्स को अगर उठाना है तो कम से कम कितना फोर्स लगाना पड़ेगा, 1000 न्यूटन का फोर्स लगाना पड़ेगा। लेकिन हाइड्रोलिक प्रेस का यूज करके, हाइड्रोलिक लिफ्ट का यूज करके यही काम मैं 10 न्यूटन से कर सकता हूं। हां, तो ये एप्लीकेशन है बेटा, कम फोर्स लगा के ज्यादा हैवी ऑब्जेक्ट्स को आप क्या कर सकते हैं, उठा सकते हैं। तो प्रेशर ट्रांसमिटेड जो होगा बेटा वो F1 बाय F1 होगा, F1 बाय A1। और वहां पे जो देखो, यहां पे आपने जो प्रेशर लगाया इट इज P1, यहां पे जो इस पे प्रेशर लगा वो P2 और P1 P2 बराबर होते हैं बेटा, तो यहां से वही बात होगी, P1 P2 बराबर हो जाएंगे। यहां पे आपने प्रेशर लगाया P1, इसको जो प्रेशर एक्सर्ट हुआ वो P2, P1 P2 बराबर, तो F1 by A1 should be equals to F2 by A2। यहां पे प्रेशर में चेंज किया आपने, यहां पे प्रेशर में चेंज किया, ये पॉइंट में आपने क्या किया, प्रेशर का चेंज किया, और जैसे आपने यहां पे प्रेशर का चेंज किया, this change will transmit through the fluid, the change will transmit through the fluid and it will apply here without being diminished. खत्म हुए बिना या अपने वैल्यू को कम किए बिना ये प्रेशर का चेंज यहां पे एग्जीक्यूट हो जाता है। तो बस इतनी सी बातें हैं पास्कल्स लॉ की बेटा, और ये वाली बात आप समझ जाएंगे तो काम बन जाएगा। सवाल आएंगे तो सवाल आप इसी पे कर लोगे। बाकी हम hc Verma सॉल्व करते समय सवाल तो देख ही लेंगे किस प्रकार के सवाल देखने को मिलते हैं, ठीक है। चलिए बेटा जी <clears throat> नोट कर लीजिए इसको भी अगर करना है तो। किया नोट सभी ने? पक्का? चलिए बेटा जी, तो आगे बढ़ते हैं हम लोग और खत्म करते हैं आज के इस सेशन को। देखो भाई क्या है कि थ्योरी थोड़ी सी ज्यादा है इसमें, मैं समझता हूं थ्योरी थोड़ी सी ज्यादा है क्योंकि देखो हाइड्रोस्टैटिक के बाद हाइड्रोडायनेमिक्स में आएगा भी, है ना। तो <clears throat> थ्योरी वाले पार्ट को हम टुकड़ों में बांट लेते हैं ताकि थोड़ा थोड़ा करके इसको समझते रहें। तो आज अभी हमने जो पढ़ा वो था, सबसे पहले तो प्रेशर क्या है, प्रेशर को समझा, रिलेटिव डेंसिटी को समझा, स्पेसिफिक ग्रेविटी को समझा। उसके अलावा हमने प्रेशर के वेरिएशन को देखा, पहला केस जिसमें फ्लूइड रेस्ट पे था, दूसरा केस जिसमें फ्लूइड एक्सेलरेट कर रहा था, एंड उसके बाद हम आए कहां पे बेटा, पास्कल्स लॉ पे, है ना। तो ये सारी बातें कर ली है, तो उम्मीद करता हूं आपको समझ आ भी रही होंगी। और फिर भी अगर लगता है कि दोबारा वीडियो देखने की जरूरत है तो बेटा आप दोबारा आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पे आ सकते हैं, चैनल पे जा सकते हो, it's all on you, but video को दोबारा देख के अपने डाउट को जरूर क्लियर करना। बाकी कोई समस्या हो तो कमेंट सेक्शन में लिख देना, वहां पे हम कोशिश करेंगे कि उसको सॉल्व कर दें, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए, ऑल द बेस्ट।